Hello all of you, myself Sandeep Kumar Tripathi. Today we will discuss our mains paper of 25th Feb and first first shift. तो इसमें हम पहला क्वेश्चन अगर हम अपना देखते हैं तो हमारा जो पहला क्वेश्चन था वो प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन था। सिंपल क्वेश्चन आया था इस बार प्रोबेबिलिटी का। इसमें क्या कहा गया है कि when a missile is fired from a ship, अगर किसी मिसाइल को हम शिप से फायर करते हैं कि वो तो वो इंटरसेप्टेड, उसकी प्रोबेबिलिटी वन बाई थ्री दे रखी है। तो अगर वो इंटरसेप्टेड है उसकी प्रोबेबिलिटी अगर वन बाई थ्री दे रखी है तो जब वो इंटरसेप्ट ना हो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या आएगी, one minus one by three that is two by three. ठीक है, तो अगर हमारी मिसाइल इंटरसेप्ट नहीं होती है तो उसकी प्रोबेबिलिटी हमें पता है कि टू बाई थ्री होगी। That missile hits the target given that not intercepted is three by four. अगर हमारी जो मिसाइल है वो इंटरसेप्ट नहीं होती है और फिर अपने टारगेट को हिट करती है तो उसकी प्रोबेबिलिटी जो है वो थ्री बाई फोर दे रखी है। मतलब मिसाइल टारगेट को हिट करे उसकी प्रोबेबिलिटी थ्री बाई फोर है। तो बोला अगर ऐसी तीन मिसाइलें हमने छोड़ी हैं तो वो तीनों अपने टारगेट को हिट करें उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, और हर जो हमने मिसाइल आ, आ, मिसाइल फायर की है वो सारी इंडिपेंडेंट है। तो हम क्या कहेंगे कि सर जो पहली मिसाइल है वो इंटरसेप्ट ना हो और वो अपने टारगेट को हिट करे इनटू थ्री बाई फोर। सिमिलरली दूसरी जो मिसाइल है हमारी वो भी इंटरसेप्ट ना हो और अपने टारगेट को हिट करे थ्री बाई फोर। तीसरी भी इंटरसेप्ट ना हो और अपने टारगेट को हिट करे थ्री बाई फोर। तो ऐसी तीनों मिसाइलों का क्या हो जाएगा, one by two by three into three by four. अगर देखें तो ये देखिए ये कटेगा, ये कट जाएगा, यहां पर वैल्यू कितनी आएगी वन बाई टू, one by two का क्यूब कितना आ जाएगा वन बाई एट। तो यहां से हमारा ऑप्शन थर्ड जो है वो आंसर होगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में जो हमारे पास सीरीज दे रखी है, बेसिकली ये ट्रिग्नोमेट्री और सीक्वेंस का मिक्स है। यहाँ पे आपको एक सीरीज दे रखी है, बेसिकली ये हमारी इनफाइनाइट जीपी है, ये भी इनफाइनाइट जीपी है और ये भी इनफाइनाइट जीपी है। इस तरह का क्वेश्चन आईआईटी में पहले आ चुका है। तो अगर हम इस सीरीज के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखिए x की वैल्यू जो है n is equal to zero to infinity दे रखा है। जब आप n की वैल्यू जीरो डालेंगे तो पहली टर्म क्या आएगी, वन आएगी। वन डालेंगे तो कॉस स्क्वायर थीटा आएगी, टू डालेंगे तो कॉस की पावर फोर थीटा आएगी। और ये हमें पता है कि ये हमारे पास एक इनफाइनाइट सीरीज है। इस इनफाइनाइट सीरीज का अगर हम सम निकालते हैं तो क्या होता है formula, a oblique one minus r. तो a की वैल्यू तो वन है और r की वैल्यू कितनी है कॉस स्क्वायर थीटा, तो one oblique one minus cos square theta ये बन जाएगा one oblique sine square theta.
ठीक है, सिमिलरली मैं y की वैल्यू निकाल सकता हूं, तो y की जो है हमारे पास ये साइन में सीरीज आ जाएगी। यहां से जो y की वैल्यू आ रही है वो आ रही है a oblique one minus r, तो हमारे पास one oblique one minus sine square phi आ जाएगा, that is one oblique cos square phi के बराबर हो जाएगा। तीसरी सीरीज में n की वैल्यू जीरो डालोगे तो वन आएगी, n की वैल्यू वन डालोगे तो cos square theta sine square phi आ जाएगा, एंड सो ऑन। हमारे पास फिर से एक इनफाइनाइट सीरीज बन जाएगी। इसका सम क्या आएगा, a oblique one minus r, r की वैल्यू ये है। अब यहां पर देखिए हमने जो वैल्यू निकाल रखी है ना वो निकाली है one minus one oblique cos square phi, जबकि यहां पर इसको क्या वैल्यू चाहिए, साइन स्क्वायर फाई। तो हम इसकी हेल्प से साइन स्क्वायर फाई निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, हम ये बोलेंगे जो कॉस स्क्वायर फाई की हमारी वैल्यू है, cos square phi will be equal to cos square phi will be equal to one by y, cross multiply कर दिया। यहां से साइन स्क्वायर फाई की वैल्यू बता सकते हैं, implies that sine square phi will be equal to one minus one by y. ठीक है, तो हमारे पास साइन स्क्वायर फाई की जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी one minus one by y के बराबर। सिमिलरली जैसे हमने साइन स्क्वायर फाई की वैल्यू निकाल ली, वैसे हम कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं। क्यों, हमें साइन स्क्वायर थीटा पता है, तो साइन स्क्वायर थीटा कितना है, sine square theta will be equal to one by x. यहां से कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू आ जाएगी, cos square theta will be equal to one minus one by x, one by x है। ठीक है, तो यहां पे वन बाई एक्स लिखिए। अब ये दोनों वैल्यू उठा के मैंने इसमें डाल दी। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, देखिए हमारे पास एक इक्वेशन बन गई, z equal to this equation, z equal to this equation को अब क्या किया जाए, सॉल्व किया जाए। तो बेसिकली जब हम इसको सॉल्व कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है, एक बार देखें, z is equal to z is equal to, यहां पर मैं इसका एलसीएम ले रहा हूं, तो एलसीएम लेंगे तो देखिए क्या आएगा, xy तो ऊपर चला जाएगा, नीचे आ जाएगा xy minus time xy minus x, यहां पर आएगा x, यहां आएगा y, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा minus x minus y plus one, आपके पास ये आ जाएगा। इसमें देखिए तो ये xy वाली टर्म कट गई और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपके पास आएगा z into x plus y minus one is equal to x y आ गया। क्रॉस मल्टीप्लाई किया हमने तो, ठीक है, ये माइनस अंदर जाएगा तो ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। यहां से हमारे पास आएगा z into x plus y is equal to z plus x y. ठीक है, तो अगर हम ऑप्शन से मैच कराएं तो हम देख रहे हैं हमारा option number four is correct answer. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, ये बेसिकली हमारे पास एक रिलेशन दे रखा है फंक्शन का, ठीक है। क्या दे रखा है कि हमारा जो फंक्शन एफ एन जी है वो नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में डिफाइन हो रहा है और f of n plus one जो है वो f n plus f one के बराबर है। ये एक रिलेशन दे रखा है और ये फंक्शन हमारा डिफाइन कहां से कहां तक है, नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर। फिर ये बोला है कि जी कोई भी आर्बिट्री फंक्शन है, कोई भी फंक्शन हो सकता है, तो बोला which of the following is not true. ये ध्यान रखिएगा कि यहां पर क्या पूछा है, नॉट ट्रू, ठीक है। तो पहला बोला है कि f of g x is one one then g is one one function. तो पहले हमें समझना पड़ेगा कि फंक्शन क्या है। तो इस ऐसे फंक्शन में हम क्या करेंगे, n की वैल्यू नेचुरल नंबर है तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर डालना शुरू करते हैं। तो जब n की वैल्यू आपने वन डाली यहां पर तो ये टू हो जाएगा। तो f two is equal to देखो क्या आएगा, f one plus one, f one plus one, f one plus f one आएगा, ठीक है। यहाँ पे f one plus f one आएगा, तो f one plus f one कितना हो जाएगा, टू एफ वन हो जाएगा। तो f2 की वैल्यू जो है हमारी टू एफ वन आ गई। सिमिलरली हम f3 की वैल्यू निकाल सकते हैं। f3 की वैल्यू के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमें रिलेशन दे रखा है इसमें n की वैल्यू टू डाल देंगे। तो जब मैं n की वैल्यू टू डालूंगा तो ये आएगा f3 is equal to f two plus f one, और f2 की वैल्यू हमने ऊपर निकाली थी तो f2 की वैल्यू टू एफ वन है, तो ये वैल्यू आ जाएगी थ्री एफ वन, थ्री एफ वन, ठीक है। तो थ्री एफ वन के बराबर आएगी, f three equal to three f one. Similarly f four is equal to कितना आएगा, फोर एफ वन। तो यहां से हमारे पास f n is equal to n f one के बराबर आ जाएगा। तो ये हमारा एक रिलेशन आ गया f n is equal to n f one के बराबर। अब ये जो जो ऑप्शन बोल रहा है उस ऑप्शन के बारे में अपन बात कर लेते हैं। पहले बोला है एफ ऑफ जी एक्स की बात कर रहा है, तो अगर ये एफ ऑफ जी एक्स की बात कर रहा है तो हम बोलेंगे f of g x is equal to, इसमें एन की जगह जी एक्स डालेंगे, g x into f one. ये क्या बोल रहा है, f of g x is one one, ये वन वन फंक्शन है, तो यार ये तो एक कांस्टेंट वैल्यू है, इसका मतलब जी एक्स को भी क्या होना पड़ेगा, वन वन होना पड़ेगा। तो ये जो हमारा ऑप्शन है ये सही है। ओके, तो दिस इज ट्रू, हमें तो क्या बताना है, नॉट ट्रू, तो ये ऑप्शन में आंसर में इंक्लूड नहीं होगा। फिर ये बोला है एफ इज ऑन टू, अगर एफ ऑन टू है, अगर हमारा एफ ऑन टू है तो देखिए हमारे पास जो फंक्शन आया है यह है f n is equal to n f one. On to का मतलब क्या होता है, ऑन टू का मतलब ये होता है कि जो इसकी रेंज है वो कोडोमेन के बराबर है, कोडोमेन इसका सारे नेचुरल नंबर है, तो ये सारे नेचुरल नंबर तो तभी लेगा, जैसे वन डाला तो यहाँ वन आना चाहिए, टू डाला तो टू आना चाहिए। ये तभी पॉसिबल है जब ये वन बन जाए, क्योंकि अगर ये वन नहीं बना तो कोई जरूरी नहीं कि एफ ऑफ वन जो है वो वन के बराबर है। तो हमने बोला एफ ऑफ वन को हम क्या कर देंगे, वन कर देंगे, तो उस केस में हमें ये ऑन टू फंक्शन मिल जाएगा।
तो बिल्कुल सही बोल रहा है ये, f is onto then f n equal to n, क्योंकि f of 1 तो 1 हो गया, तो एफ एन इसका मतलब किसके बराबर होगा, n के बराबर होगा, तो ये भी करेक्ट है। हमें तो नॉट ट्रू बताना था, तो ये भी सही नहीं है। F is 1 1 function, तो बिल्कुल 1 1 है, एक वैल्यू के कॉरस्पॉन्डिंग यहां पर एक ही वैल्यू हमें मिलेगी। F n equal to n F one लिखा हुआ है, तो 1 डालोगे तो यहाँ पे 1 एफ वन मिलेगा, 2 डालोगे तो 2 एफ टू मिलेगा, तो हर वैल्यू के कॉरस्पॉन्डिंग अलग अलग वैल्यू आ रही है, तो ये 1 1 फंक्शन है। फिर लास्ट वाले ऑप्शन में क्या बोला है इसने, किया g is onto, g अगर ऑन टू है तो f of g x is 1 1। यार ये जो चीज है ना ये गड़बड़ हो गया, क्यों? हमने बोला था, अभी हमने इस वाले ऑप्शन में देखा था कि f ऑफ जी एक्स की जो वैल्यू हमारे पास आई थी वो आई थी जी एक्स इंटू एफ वन के बराबर। मैं ये बोल रहा हूं कि ये ऑन टू है, ऑन टू होने का मतलब ये है कि ये अपनी सारी वैल्यू ले सकता है, लेकिन अगर ये वैल्यू ऑन टू है तो वहां से ये कंक्लूड नहीं होता कि ये वन वन होगा। क्यों? हो सकता है कि एक ही वैल्यू के कॉरस्पॉन्डिंग, मतलब यहां पर मान लीजिए 1 है, यहां पर दो ऐसी वैल्यू लूं ताकि ये वैल्यू सेम आ जाए, क्योंकि जीएक्स का हमें पता नहीं है। जीएक्स हो सकता है कि हमारा जो वन वन फंक्शन नहीं है, जीएक्स अगर हमारा वन वन फंक्शन नहीं है, ऑन टू का मतलब है रेंज कवर कर रहा है, वन वन से मतलब नहीं है। अगर वन वन होता तो, तो बोल भी सकते, हम नहीं बोल सकते। तो यहां पे हम बोलेंगे कि अगर जी हमारा ऑन टू फंक्शन है तो एफ ऑफ जी एक्स जो है वन वन है, ये स्टेटमेंट फॉल्स है, तो this is not true, so answer 4 is correct, 4 correct होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में थ्री डी से एक क्वेश्चन आया था, सिंपल क्वेश्चन दिया था, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था कुछ बच्चों के लिए। The equation of the line through the point, हमें उस लाइन की इक्वेशन बतानी है जो इस पॉइंट से पास हो रहा है। अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो ये सारी की सारी लाइन जो है वो इस पॉइंट से क्या हो रही है, पास। 0 1 2, पहले दिमाग में तो ये चलता है यार देखें वो पॉइंट से पास हो रही है नहीं, तो ये जितने ऑप्शन दिए थे सारे 0 1 2 से क्या हो रहे हैं, पास हो रहे हैं। फिर उसने ये बोला कि and perpendicular to this line, इस लाइन के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। यहां पर जैसे अगर कोई भी लाइन है और इस लाइन के परपेंडिकुलर मैं लाइन की बात कर रहा हूं, तो इस लाइन के परपेंडिकुलर तो मैं कितनी लाइन ड्रॉ कर सकता हूं, इनफाइनाइट। जरूरी नहीं है कि वो लाइन इंटरसेक्टिंग हो, ठीक है, नॉन इंटरसेक्टिंग भी हो सकती है। और वो उसने बस यही बोला है परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर बोला है तो जरूरी तो नहीं है कि यार वो इंटरसेक्टिंग हो, हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है। तो यहां पे तो हम क्या करेंगे, दोनों के पैरेलल वेक्टर को ऑप्शन से और जो हमारा क्वेश्चन दे रखा था इनका डॉट प्रोडक्ट निकाल के देख लेते हैं कि जिनका जिनका पैरेलल वेक्टर जो है वो जीरो आ रहा है, पैरेलल वेक्टर का डॉट जीरो आ रहा है, वो हमारे काम का होगा। ठीक है, तो जैसे इसका पैरेलल वेक्टर क्या है, उसके डीआरस क्या है 2 3 माइनस 2, इसके डीआरस क्या है 3 4 एंड 3, इन दोनों का डॉट करेंगे तो हमें दिख रहा है ये वैल्यू जीरो नहीं है। अगर हम फोर्थ वाले ऑप्शन की बात करें, फोर्थ वाले के डीआरस निकालें, उससे डॉट करें तो कितना आएगा, देखो minus six plus twelve minus minus six. ठीक है, तो हमारे पास ये जो वैल्यू आ रही है ये माइनस सिक्स है, तो ये वैल्यू फाइनली कितनी आ रही है, जीरो आ रही है। तो हाँ, ये एकमात्र ऐसी लाइन है जो इसकी क्या है, परपेंडिकुलर। बाकी जितनी भी लाइन है उनका जब इसके साथ डॉट करोगे पैरेलल वेक्टर का तो वो जीरो नहीं आ रही है। So option four is correct. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर अगेन हमारा थ्री डी से क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर फाइव थ्री डी से ही क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें डीआरस दे रखे हैं, है ना, डीआरस का रिलेशन दे रखा है, बोला है कि दो लाइन है उनके डीआरस का रिलेशन ये है, तो हमें उन लाइंस के बीच का क्या निकालना है, एंगल निकालना है। Angle between the lines, in line के बीच का हमें क्या निकालना है, एंगल, जिनके डीआर का रिलेशन ये दे रखा है। ठीक है, तो हम ये बोलते हैं कि अगर डीआर का रिलेशन हमें दे रखा है, एक रिलेशन देखो ये दे रखा है, एक रिलेशन हमें ये दे रखा है और एक रिलेशन हमें पता होता है। तो L square plus M square plus N square equal to one है और L square plus M square minus N square equal to कितना है, जीरो। अगर मैं इन दोनों को जोड़ता हूं तो मेरे पास आ जाएगा ट्वाइस, या दोनों को घटा दो, दोनों को घटाते हैं तो हमें एन स्क्वायर की वैल्यू सीधे मिल जाएगी, तो twice of N square equal to one आ जाता है। यहां से एन की दो वैल्यू आएंगी, plus minus one by root two. ठीक है, अब ये एन की वैल्यू उठा के मैंने इसमें भी डाल दिया और ये एन की वैल्यू उठा के मैंने इसमें भी डाल दिया। ठीक है, तो जब मैंने इसमें n equal to plus one by root two डाला तो हमारे पास l plus m की वैल्यू ये आ गई और यहां पर l plus L square plus M square की वैल्यू जब इसमें वन बाई टू डालेंगे तो ये आ जाएगी, वन बाई रूट टू डालेंगे तो। अब यहां से हम क्या करेंगे, हमें पता है कि L square plus M square is equal to हम क्या लिख सकते हैं, L plus M का whole square minus two L into M, that is equal to one by two आ गया। अच्छा, इसकी वैल्यू हमें पता ही है, L plus M की वैल्यू वन बाई रूट टू, ये वैल्यू उठा के इसमें डाल दो वन बाई रूट टू, तो ये भी वन बाई टू आएगा, ये कटेगा, तो यहां से हमारे पास आ गया L into M equal to zero. L into M अगर जीरो है तो यार क्या क्या हो सकता है सर, या तो L zero हो या फिर M zero हो जाए, L zero हो जाए या M zero हो जाए। अगर L zero होता है तो क्या क्या हो सकता है, देखिए अगर L zero होता है तो L zero डालेंगे तो m equal to one by root two और n equal to one by root two पहले ही निकाल चुके थे, ये आ गया। तो एक लाइन के dr ये आ गया zero one by root two one by root two. वैसे ही दूसरी लाइन के dr निकाले, m अगर जीरो कर दिया, m इक्वल टू जीरो कर दिया तो यहां से l की वैल्यू वन बाई रूट टू और n की वैल्यू वन बाई रूट टू आ जाएगी, ये वैल्यूज आ गई। अब दोनों लाइन के हमें dr पता है और हमें उनके बीच का एंगल बताना है, तो एंगल का फॉर्मूला क्या होता है, cos theta is equal to L one L two ये हो जाएगा cos theta is equal to L one L two, पहली लाइन के एल के drs M one M two plus N one N two, ये आ जाएगा। तो बस इनको मल्टीप्लाई कर दो तो ये zero one by two one by two, ठीक है, सॉरी ये आएगा जीरो, ये भी आएगा जीरो, और इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो वन बाई टू, तो ये वैल्यू कितनी आ गई वन बाई टू। कॉस थीटा की वैल्यू हमारे पास वन बाई टू आ गई, कॉस थीटा वन by two आ गया, इनके बीच का एंगल वन बाई टू आ गया। तो यहां से हमें किसकी वैल्यू बतानी है, अच्छा इसने एंगल को अल्फा ले रखा है तो थीटा की जगह अपन भी क्या कर लेते हैं, अल्फा कर लेते हैं। तो कॉस अल्फा की वैल्यू हमारे पास ये आ गई। यहां से हम कॉस स्क्वायर अल्फा बता सकते हैं, कॉस स्क्वायर अल्फा कितना आ जाएगा वन बाई फोर। यहां से हम साइन स्क्वायर अल्फा बता सकते हैं, साइन स्क्वायर अल्फा कितना आ जाएगा हमारे पास थ्री बाई फोर, ठीक है। तो अब क्या करना है, sine four alpha and cos four alpha लिखना है। तो साइन फोर अल्फा की जो वैल्यू आएगी, sine four alpha will be equal to nine by sixteen and cos four alpha will be equal to one by sixteen. दोनों को जोड़ेंगे तो टेन बाई सिक्सटीन, कटने के बाद हमारे पास कितना आएगा फाइव बाई एट। तो इसका जो आंसर आएगा that will be five by eight, option three is correct. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इंटीग्रेशन का है। ऐसा क्वेश्चन एक आईआईटी में पहले भी आ चुका है, x की पावर m करके वो क्वेश्चन आया था। यहाँ पे sine theta and cos theta की टर्म में इस क्वेश्चन को दिया है। अच्छा क्वेश्चन है ये, इंडेफिनिट है ना, अगर थोड़ा सा आइडिया रहता है तो ये सवाल बन जाता है। चलो एक चीज तो ये समझ में आ रही है यहाँ पर कि ये जो one minus cos two theta है, इसकी जगह हम क्या लिख देंगे, one minus cos two theta कितना होता है टू साइन स्क्वायर थीटा, तो ये बन जाएगा टू साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। यहां पे देखिए ये क्या बनेगा two sine theta into cos theta, तो two sine theta into cos theta कितना बन जाएगा टू साइन स्क्वायर थीटा, और अंदर एक कॉस थीटा बचेगा, यहाँ पे ये कॉस थीटा है बस, ठीक है। तो two sine square theta into cos theta, और उसके बाद हमने कोई चेंज नहीं किया। अब हमने क्या किया, ये टू साइन स्क्वायर थीटा से टू साइन स्क्वायर थीटा उड़ा दिया। अब क्या करेंगे, साइन थीटा को टी लेंगे, साइन थीटा को टी लेंगे तो कॉस थीटा डी थीटा किसके बराबर आ जाएगा, dt के बराबर। तो ये जो कॉस थीटा था यहां पर, ये dt में चला जाएगा। अब अपने पास क्या बचेगा, सारी कहानी टी में आ जाएगी। ये बन जाएगा टी की पावर सिक्स, ये बन जाएगा टी की पावर फोर, ये बन जाएगा t square, t four, t square, so on. इस तरह से हमारे पास ये इंटीग्रेशन आ जाएगा। असली कहानी यहां शुरू होती है, बहुत ही ट्रिकी कहानी है यहां पर। अब इसमें क्या है कि हम क्या करते हैं, एक टी निकाल के अंदर ले जाते हैं। जब यहां से एक टी निकाला तो यहां टी की पावर फाइव, यहां टी की पावर थ्री और यहां टी बचेगा, और वो जो टी अंदर जाएगा वो इसको क्या, देखो टी अंदर जाएगा तो पावर टू आएगी, तो ये टी की पावर सिक्स बन जाएगा, अगला टी की पावर फोर बन जाएगा और ये टी स्क्वायर बनेगा। अगर आप इसको गौर से देखें तो इसका डिफरेंशिएशन बाहर लिखा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, ये जो अंदर वाली पूरी वैल्यू है इस पूरे को हमने z ले लिया और z लेके हमने इसको क्या कर दिया, डिफरेंशिएट। तो जब डिफरेंशिएट करोगे तो ये आएगा 12t की पावर 5, ये आएगा 12t की पावर थ्री और ये आएगा 12t की t आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो ये जो वैल्यू आई है हमारी dt बिहेव कर रही है, ठीक है। तो हमने क्या कहा कि t की power five t cube plus t d t equal to कितना हो गया dz। तो ये जो पूरी वैल्यू है हमारी, इस वैल्यू को अब हम क्या लिख सकते हैं, one by twelve integration of root of z d z. आगे बात समझ में? तो हमारे पास ये आ गया। अब इसका इंटीग्रेशन तो हमें आता है, रूट z का इंटीग्रेशन क्या होता है, z की power three by two upon three by two. तो जब हमने उसको सिंप्लीफाई किया तो हमारे पास ये कहानी आ गई, ठीक है। अब z की वैल्यू बेसिकली क्या ले रखी थी हमने, z की वैल्यू जो ले रखी थी वो वैल्यू हमने उठा के रिप्लेस कर दी। तो सर z हमने इसको माना था तो ये वैल्यू हमने इसमें डाल दी, और t की वैल्यू क्या थी बेसिकली सर sin थीटा थी, तो sin थीटा उठा के इसमें डाल दिया। ऑप्शन में अगर हम sin थीटा वाले को देखें तो sin थीटा वाला जो ऑप्शन हमारे पास आ रहा है, दोनों के दोनों ऑप्शन इससे मैच नहीं कर रहे। तो हमने कहा ठीक है ये दोनों आंसर तो नहीं हो सकते। अब हमारी लड़ाई है कि सेकंड वाला और फोर्थ वाला में से क्या होगा। तो हमें दिख रहा है कि हमें इस साइन थीटा को किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, कॉस थीटा में। तो हमने साइन स्क्वायर थीटा की जगह one minus cos square theta लिख दिया, तो ये बन जाएगा one minus cos square theta का क्यूब, ये बन जाएगा one minus cos square theta का स्क्वायर, ठीक है। और ये जो वैल्यू है ये आ, ये वैल्यू हमारी क्या बन जाएगी, one minus cos square theta. तो जब कॉस में हम कन्वर्ट करते हैं तो हमारे पास फाइनली ये वैल्यू आती है, और इसको हम ऑप्शन से मैच करवाते हैं तो हमारा ऑप्शन फोर जो है वो करेक्ट आ जाता है। तो इसमें जो ट्रिकी चीज थी वो बेसिकली यहां पर थी कि इसमें से टी उठा के अंदर ले जाते हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट था, ठीक है। इसमें से यहां से टी उठा के अंदर ले जाते हैं। तो अच्छा क्वेश्चन है ये, आईआईटी में पहले भी आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सिंपल सा डेफिनेट इंटीग्रेशन पे क्वेश्चन था, है ना। Integration of minus one to one x square e की power greatest integer of x cube dx. तो हमें पता है कि greatest integer of x cube की दो वैल्यू होंगी माइनस वन से वन में। एक जब माइनस वन से जीरो लोगे तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस वन हो जाएगी, तो वहां हमने माइनस वन रख दिया। और दूसरी जब हम जीरो से वन लेंगे, जीरो से वन में इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, ई की पावर जीरो कितना होगा, पर ये एक्स स्क्वायर बचेगा। अब तो बस हमारा सिंपल सा इंटीग्रेशन हो गया, वन बाई ई बाहर निकाल लिया, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या हो गया, एक्स क्यूब अपॉन थ्री, ठीक है। और यहां पर लिमिट हमने उठा के डाल दी माइनस वन टू जीरो, इसमें डाल दी जीरो से वन, तो हमारे पास जो वैल्यू है वो one by three e plus one by three आ जाती है। तो ये एक सिंपल क्वेश्चन दे रखा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर एट्थ जो है यहाँ पर वो हमारा हाइट एंड डिस्टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन है। हाइट एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री में से आते रहते हैं, काफी फ्रिक्वेंटली आते हैं। तो यहाँ पे सिंपल क्वेश्चन था, ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं बोला गया था। ये बोला है कि एक मैन है is observing from the top of the tower a boat. कोई बोट है ए पॉइंट पर, उसको वो देख रहा है। जो बोट है वो टावर की तरफ ही मूव कर रही है यूनिफॉर्म स्पीड से। तो अपन ने मान लिया कि इसकी जो स्पीड है वो v के बराबर है बोट की, उस स्पीड से वो मूव करती जा रही है। At that point the angle of dispersion of the boat, बोला जो स्टार्टिंग पॉइंट है वहां पर जो एंगल ऑफ डिस्पर्शन था बोट का वो 30 डिग्री था, तो वो 30 डिग्री है, इसका मतलब ये एंगल भी कितना है, 30 डिग्री है। फिर बोला है कि 20 सेकंड तक हमारी बोट ए से बी में 20 सेकंड में आई, तो अब जो एंगल ऑफ डिस्पर्शन बन रहा है वो हमारा 45 डिग्री बन रहा है, तो अब ये एंगल 45 बन रहा है, तो इसका मतलब ये एंगल भी कितना होगा, 45 डिग्री होगा। तो बोल रहा है कि ठीक है, बी से अगर टावर तक इसको पहुंचना है तो अब कितना टाइम लगेगा। तो कहानी क्या है कि बोट जो है हमारी ए पॉइंट पर है, ए से बी वो है बीस सेकंड में जा रही है, t equal to twenty second लिया इसने ए से बी जाने में। बोला है बी से क्यू जाने में कितना टाइम लगेगा। ओके, क्योंकि आप इसको देखिए ये 45 है, ये 90 डिग्री है, तो यहां भी एंगल कितना आएगा 45, ये आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। तो इस केस में ये h और y दोनों की वैल्यू क्या हो गई, सेम हो गई। ठीक है, तो हमने क्या किया, डायरेक्टली भी बोल सकते हैं कि भाई h एंड y की वैल्यू सेम होगी, या ऐसे बोल सकते हैं sir tan 45 degree equal to h upon y, वहां से आप बता सकते हो कि हाँ सर h और y दोनों सेम हो जाएंगे। अब हमने क्या किया, हमने ट्रायंगल ले लिया P A Q. Triangle P A Q की बात करेंगे तो ट्रायंगल पी ए क्यू में हम बोलेंगे टेन थर्टी कितना आएगा, हाइट ऑब्लिक दिस, ठीक है, और हाइट को हम क्या मान रहे हैं, y मान रहे हैं, और बेस को क्या मान रहे हैं, x प्लस वाई। तो यहां से हमारे पास ये जो वैल्यू आएगी tan thirty is h upon x plus y, and tan thirty कितना होता है वन बाई रूट थ्री, तो root three h equal to x plus y, और इसी को मैंने y बोल रखा है रूट थ्री वाई, ठीक है। H इक्वल टू कितना है यार, y है, ये हमने डायरेक्टली देखकर भी बता दिया था, या आप कैलकुलेट करके भी बता सकते हो, बाद में वही कहानी आएगी। तो x plus y is equal to root three y आ गया। यहां से हम क्या करेंगे कि x की वैल्यू निकाल लेते हैं। X की जो वैल्यू आएगी वो x की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, x is equal to root three minus one into y आ गया, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे टाइम हमें पता है कि x डिस्टेंस करने, x डिस्टेंस ट्रेवल करने का टाइम कितना है, 20 सेकंड। तो हम क्या कह रहे हैं कि अगर मैं इस x को वेलोसिटी से डिवाइड कर दूं तो ये इसका टाइम आएगा और वो कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा। तो यहां से यहां ट्रेवल करने में इसको कितना टाइम लगा सर, 20 सेकेंड लगा। ठीक है, तो अब हमें y का बताना है कि यार y कितना टाइम लेगा, तो हमने कहा यहां से y की वैल्यू जो हमारे पास आ रही है y will be equal to 20 divide by root three minus one into v। और अगर मैं इसको v से डिवाइड कर दूं, y को v से डिवाइड कर दूं, तो मैं बोलूंगा ये y कितना टाइम ट्रेवल कर रहा है वो मिल जाएगा। तो y को मैंने v से डिवाइड कर दिया तो यहां से मेरे पास ये वैल्यू आएगी 20 upon root three minus one. Twenty upon root three minus one को हम क्या करेंगे, रैशनलाइज करेंगे। तो 20 upon root three minus one को रैशनलाइज करेंगे तो नीचे आएगा थ्री माइनस वन टू आ जाएगा, तो ten into root three plus one आ जाएगा। तो ऑप्शन थ्री इज करेक्ट. ठीक है, तो यहां से हमारे पास ऑप्शन थ्री आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन कोऑर्डिनेट के ऊपर पूछा गया था, पैराबोला के ऊपर। बोला है tangent is drawn to the parabola y square equal to six x which is perpendicular to the line this. बोल रहा है इस पैराबोला पर टेंजेंट की इक्वेशन बतानी है जो इस लाइन के परपेंडिकुलर है। अगर इस लाइन के परपेंडिकुलर है तो उस टेंजेंट का स्लोप हम निकाल सकते हैं, स्लोप ऑफ टेंजेंट। इसका जो स्लोप आ रहा है वो आ रहा है माइनस टू, तो स्लोप ऑफ टेंजेंट आ जाएगा one by two. Slope of tangent आ गया और हमें पता है कि पैराबोला की जो टेंजेंट की इक्वेशन होती है वो होती है y equal to m x plus a by m के बराबर। M की वैल्यू तो आपको पता ही चल गई वन बाई टू के बराबर है, और a की वैल्यू यहां से निकाल सकते हो, आपको पता है लेटस रेक्टम इक्वल टू सिक्स है, फोर ए इक्वल टू सिक्स है, तो a इक्वल टू कितना आ जाएगा थ्री बाई टू। ये वैल्यू उठा के डाल देंगे, जैसे इसमें ये वैल्यू उठा के डालेंगे तो टेंजेंट की इक्वेशन हमारे पास आ जाएगी x minus two y plus six equal to zero. ठीक है, तो यहां से हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। अच्छा, इसमें क्वेश्चन ये था कि which of the following does not lie on this, बोला इनमें से कौन सा जो है वो इसके ऊपर लाई नहीं कर रहा है। तो जैसे फर्स्ट ऑप्शन देखेंगे तो फर्स्ट लाइन इस फर्स्ट ऑप्शन जो है इस लाइन को सेटिस्फाई कर रहा है। सेकंड अगर हम देखते हैं तो सेकंड जो है आ, वो भी कर रहा है, यहाँ पे टेन माइनस टेन आएगा तो वो भी इसको क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। अगर हम अगला देखते हैं तो ये फाइव है और ये फोर है, तो ये कितना हो गया माइनस एट। थर्ड वाला ऑप्शन जो है वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो option third is our correct answer. Fourth वाला ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है, minus six plus six zero हो जाएगा, तो थ्री जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन के ऊपर क्वेश्चन पूछा था। अगेन यहाँ सिंपल क्वेश्चन है ये, ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। यहाँ पे हम क्या करेंगे कि ये जो साइन टू थीटा है और टेन टू थीटा है, टेन टू थीटा को sine two theta upon cos two theta लिख लेंगे। तो sine two theta Sine two theta plus sine two theta upon cos two theta is greater than zero आ गया। ऊपर से साइन टू थीटा क्या हो जाएगा, कॉमन आ जाएगा, तो हमारे पास बचेगा sine two theta upon cos two theta, यहां पर आएगा cos two theta plus one, one plus cos two theta is greater than zero, ये आ गया। ये वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, tan two theta, tan two theta, और ये वैल्यू होगी one plus cos two theta is greater than zero. देखिए ये वैल्यू तो ऑलवेज पॉजिटिव होती है, इसकी तो हमें चिंता ही नहीं है। तो अगर ये वैल्यू ऑलवेज पॉजिटिव है तो tan टू थीटा को क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव। तो tan टू थीटा कहां कहां पॉजिटिव है बस हमें वो देखना है, ठीक है। तो tan टू थीटा अगर हम पॉजिटिव की बात करें तो हमें थीटा जो है, अगर हमारा थीटा जीरो से टू पाई होता है तो हमारा tan थीटा कहां कहां पॉजिटिव होता है सर, जीरो से पाई बाई टू में पॉजिटिव होता है इस पूरे इंटरवल में, या फिर पाई से टू पाई में पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो टू थीटा में हमें बात करना है तो हम बोलेंगे टू थीटा कहां तक जाएगा, फोर पाई तक जाएगा, तो हम बोलेंगे जीरो से पाई बाई टू में, पाई से थ्री पाई बाई टू में, ठीक है, ये जाएगा पाई से थ्री पाई बाई टू, ये value value three pi by two होती है अपनी, पाई से थ्री पाई बाई टू में। ऐसे ही फिर अगला इंटरवल टू पाई से आगे जाएंगे तो टू पाई से five pi by two and three pi से सेवन पाई बाई टू। अब बस इसको टू से क्या कर देंगे, डिवाइड, तो जो हमारे पास इंटरवल आएगा वो आ जाएगा जीरो से पाई बाई फोर, जीरो से pi by four, pi by two से थ्री पाई बाई फोर, एंड ये वाला ऑप्शन फोर अपने को दिख रहा है कि ऑप्शन फोर जो है हमारा वो करेक्ट आंसर है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स नंबर से है और इस तरह का क्वेश्चन जनरली कम देता है, लेकिन इस बार दिया है। यहाँ पर क्या है, तीन लाइन की इक्वेशन दे रखी है, उनमें से दो लाइन को बोल रहा है कि वो जो दो लाइन है वो हमारे सर्कल की नॉर्मल है और तीसरी वाली लाइन जो है वो इसकी टेंजेंट है। तो हमें सर्कल का क्या बताना है, रेडियस बताना है। तो जो पहली दो लाइन इक्वेशन है नॉर्मल है, तो नॉर्मल से हमें उसका सेंटर मिल जाएगा, दोनों को सॉल्व कर लेंगे और वहां से सेंटर निकाल लेंगे, सेंटर पता है। और तीसरी लाइन जो टेंजेंट है, सेंटर से उसकी दूरी जो होगी वो रेडियस के बराबर होगी, तो वहां से हम रेडियस निकाल लेंगे। तो सर ये जो नॉर्मल की इक्वेशन है लिखेंगे कैसे, तो इसमें क्या करेंगे हम इसको कोऑर्डिनेट में ले चलेंगे। तो जैसे z की जगह जहां जहां z है उसकी जगह x प्लस आयोटा y डाल दिया, और जहां z बार है उसकी जगह x माइनस आयोटा y डाल दिया। तो यहां पर z की जगह x प्लस आयोटा y डाला और z बार की जगह x माइनस आयोटा y डाला।
इसको सिंप्लीफाई किया तो हमारे पास पहली नॉर्मल की इक्वेशन आ गई two y is equal to x. Similarly हमने यहां भी z की जगह x प्लस आयोटा y और z बार की जगह x माइनस आयोटा y डाला। जब हमने ये वैल्यू रखी और इसको फिर से मल्टीप्लाई करके खोला और सिंप्लीफाई किया तो यहां पे जो हमारे पास सेकेंड नॉर्मल की इक्वेशन आ रही है वो ये आ रही है। अब ये जो तो हमारे पास पहली नॉर्मल की इक्वेशन है और ये जो हमारे पास दूसरी नॉर्मल की इक्वेशन है, दोनों को हम क्या कर लेंगे, सॉल्व। जैसे ही मैं इन दोनों को ऐड करूंगा या सब्ट्रैक्ट करूंगा, जैसे मैं अगर इन दोनों को ऐड कर लेता हूं तो यहां से मेरे को y की वैल्यू वन बाई टू मिल जाएगी एंड y की वैल्यू वन बाई टू डालेंगे तो देखिए x की वैल्यू कितनी आ गई, वन। तो ये वन कॉमा टू जो है ना, ये इसका सेंटर आ गया, वन कॉमा हाफ। ये हमें सर्कल का क्या मिल गया, सेंटर मिल गया। अब जो तीसरी वाली लाइन है इसको भी x एंड y की टर्म में कन्वर्ट कर लें तो z की जगह फिर से x प्लस आयोटा y और z बार की जगह x माइनस आयोटा y उठा के डाल दिया। जब ये वैल्यू हमने x प्लस आयोटा y यहां पर x माइनस आयोटा y डाला तो हमारे पास सॉल्व होकर इक्वेशन ये आ रही है x minus y plus one equal to zero. अब मैं बोल रहा हूं कि इसकी सेंटर से जो दूरी होगी वो रेडियस के बराबर होगी, तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दिया, ये पॉइंट उठा के इसमें डाला, divide by under root of a square plus b square. तो जब हमने ये काम किया तो हमारे पास ये जो वैल्यू आ रही है यार, ये three divide by two root two, three divide by two root two जो है वो इसका रेडियस आ जाएगा। तो इसमें जो है ऑप्शन फोर जो है वो करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर ये सिंपल क्वेश्चन पूछा था। बेसिकली क्या है, बच्चे इस चीज को देख के घबरा जाते हैं कि यार ये कौन सी लाइन की इक्वेशन है। तो कभी भी इस तरह के क्वेश्चन होते हैं तो z equal to x plus iota y डालिए और उसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। ओके, तो ये इसका आंसर है क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर है फोर्थ। नेक्स्ट देखते हैं, Next question again simple coordinate का क्वेश्चन है। यहां पर एक पॉइंट दे रखा है और ये लाइन दे रखी है, बोल रहा है इस पॉइंट की लाइन के अबाउट क्या निकालनी है, इमेज। तो पॉइंट की लाइन के अबाउट अगर इमेज निकालनी है तो हमें फॉर्मूला पता है direct, x minus x one upon a is equal to y minus y one upon b is equal to minus two a x one plus b y one plus c divide by under root of a square plus b square. ये लाइन हमारे पास इमेज का फॉर्मूला होता है। एक्स वन वाई वन क्या है, ये गिवन पॉइंट है। ए बी सी वगैरह क्या है, a is coefficient of x, b is coefficient of y and c is constant term. तो बस ये वैल्यू हमने उठा के डाल दिया इस फॉर्मूले में, यहां से हमारे पास इमेज आ गई फोर कॉमा फोर। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या था, image of this lies on the, कौन सी ऐसे इनमें से जो भी हमारे पास एक कर्व दे रखे हैं, बेसिकली ये सर्कल दे रखे हैं, तो कौन सा ऐसा सर्कल है जो इस फोर कॉमा फोर को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो अगर आप ऑप्शन फोर में डालते हैं तो देखिए यहाँ पे क्या आएगा, फोर कॉमा फोर डालेंगे तो ये आएगा टू स्क्वायर और ये जीरो, तो फोर आ जाएगा आंसर। तो ऑप्शन फोर जो है वो इसको सेटिस्फाई करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा एओडी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ऑर्थोगोनलिटी से रिलेटेड। यहाँ पे हमें बोला है कि अगर दो कर्व दे रखे हैं, ये दोनों कर्व एक दूसरे को ऑर्थोगोनली कट कर रहे हैं तो क्या रिलेशन होगा। ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन आईआईटी में पहले आ चुका है और सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पर यहाँ पर हम क्या करेंगे कि हमने मान लिया कि वो जो पॉइंट है एक्स एंड वाई, मतलब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बेसिकली मैंने एक्स एंड वाई ही ले लिया। तो हम क्या करेंगे, पहले देखो अगर ये दोनों ऑर्थोगोनल हैं, दो कर्व ऑर्थोगोनल कब होते हैं, जब इनके टेंजेंट के बीच का एंगल 90 डिग्री होता है। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, पहले वाला जो कर्व है इस पे स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालूंगा, दूसरा वाला कर्व इस पे स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालूंगा और m1 into m2 क्या कर दूंगा, माइनस वन। तो मैंने पहले वाले कर्व को डिफरेंशिएट किया तो वहां से मेरे पास जो dy by D x की वैल्यू आ रही है वो हमारे पास आ रही है minus a x minus minus b x upon a y. Similarly मैंने दूसरे वाले कर्व को डिफरेंशिएट किया, जब इस वाले कर्व को डिफरेंशिएट किया, यहां से जो मेरे पास dy by D x की वैल्यू आ रही है वो आ रही है minus d x upon c y, ये वाली आ गई। अब मैंने क्या कहा कि ये मेरा m1 है और ये मेरा m2 है। M1 into M two कितना होगा, माइनस वन। तो m1 इन दोनों को मल्टीप्लाई किया और माइनस वन के बराबर कर दिया। तो यहां से हमें जो रिलेशन मिल रहा है वो मिल रहा है B D x square minus A C minus A C y square, ये आ गया। अब हमारी गाड़ी यहाँ आके उलझ जाती है कि sir x square y square कैसे एलिमिनेट करें, यहाँ तो जो रिलेशन है वो ए बी सी डी में। तो हम ये कहते हैं कि यार ये जो एक्स एंड वाई पॉइंट है, ये x and y point basically दोनों कर्व के ऊपर भी है, तो ये इस कर्व को क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे। यहां से हम क्या करते हैं कि इन दोनों इक्वेशन को घटा देते हैं, equation number one and equation number two. जैसे ही मैंने इक्वेशन नंबर वन में से इक्वेशन नंबर टू घटाया तो मेरे पास ये रिलेशन आया। राइट हैंड साइड में वन से वन क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, और मेरे पास ये आएगा। यहां से देखिए मेरे को x square and y square में ये रिलेशन पता चल गया। आप किसी एक की वैल्यू, या तो वाई स्क्वायर की वैल्यू उठा के इसमें डाल दीजिए या एक्स स्क्वायर की वैल्यू इसमें उठा के डाल दीजिए। तो यहां पे देखिए हमने क्या किया कि इस वाई स्क्वायर की वैल्यू उठा के इसमें डाल दी। तो वाई स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, B D x square minus A C, B D minus B D x square upon A C, ये वैल्यू उठा के इसमें हमने डाल दिया। एक्स स्क्वायर से देखिए एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, और हमारे पास ये रिलेशन बन जाएगा। तो जब हम इसको सिंप्लीफाई करके देखते हैं तो यहां से जो हमारे पास ऑप्शन आ रहा है c minus d is equal to a minus b, c minus d is equal to a minus b, option two जो है वो इसका करेक्ट आंसर आ रहा है। ठीक है, तो m one into m two minus one किया, एक रिलेशन एक्स एंड वाई में वहां से आ गया हमारे पास। फिर हमने क्या किया, दोनों इक्वेशन को घटाया, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर में वहां से एक रिलेशन आया, इस वाले इक्वेशन से वाई स्क्वायर उठा के डाल दिया और ए बी सी डी में हमारे पास रिलेशन आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
फोर्थ क्वेश्चन जो है ये लिमिट्स का क्वेश्चन है, है ना। यहाँ पर जो हमारी फॉर्म बन रही है बेसिकली वन रेस पावर इन्फिनिटी की फॉर्म बन रही है। वन रेस पावर के इन्फिनिटी की अगर लिमिटिंग वैल्यू हमें निकालनी है तो हम इसमें क्या फॉर्मूला कहते हैं कि अगर एफ एक्स की पावर जी एक्स लिखा है, limit x is tending to infinity पर, मान लीजिए ये वन को टेंड करता है और ये इन्फिनिटी को टेंड करता है, तो वन रेस पावर इन्फिनिटी की फॉर्म होती है। तो हम इसमें लिखते हैं इसकी जो लिमिटिंग वैल्यू होती है ये होती है e की power f x minus one into g x and limit x is tending to infinity. ठीक है, ये हमारी फॉर्मेट होती है। तो यहां पे हमने वही किया, हमने क्या किया, इसमें से इसको घटाया, एफ एक्स में से वन को घटाया, तो एफ एक्स में से वन को घटाएंगे तो ये वन कट जाएगा और हमारे पास ये बचेगा upon n square into g x. Into g x हमारे पास क्या है, एन है। तो बेसिकली देखिए अगर मैं लिख के दिखाऊं इसको तो ये लिखा है ई की पावर वन प्लस, ऊपर क्या है one plus one by two, one plus one plus one by two plus one by three and so on, ये चलते जा रहा है, डिवाइड बाय एन स्क्वायर। इसमें देखिए हमने क्या कहा था कि यार इसमें हम एक घटाएंगे, तो वन इसमें से हमने घटा दिया। वन इसमें से घटाने के बाद अब हम क्या करेंगे, ये जो gx वाली वैल्यू है वो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, तो gx वाली वैल्यू हमारे पास क्या है, इंटू एन, तो ये एन टू एन हमने यहां मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखिए ये वन से और ये वन तो क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, ये एन और ये एन भी क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, तो हमारे पास फाइनली ये वाली फॉर्मेट बचेगी। ठीक है, यहां पर जब इसको एन से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा वन बाई एन, ये हो जाएगा वन बाई टू एन, ये हो जाएगा वन बाई थ्री एन, ये हो जाएगा one by n square. N is tending to infinity डालने पर ये वैल्यू किसको टेंड कर जाएगी, जीरो को। ई की पावर जीरो कितना होता है, वन, तो इसके लिमिटिंग वैल्यू जो आएगी वो वन आएगी। So option four is correct. Next question देखते हैं। The coefficient A B C of the quadratic equation, quadratic से रिलेटेड क्वेश्चन है एंड इसमें बेसिकली प्रोबेबिलिटी है और क्वाड्रेटिक दोनों मिक्स कर रखा है। तो प्रोबेबिलिटी का एक क्वेश्चन हमने पहला भी देखा था और एक और ये क्वेश्चन आया है। ठीक है, तो यहां पर बोल रहा है कि हमारे पास एक क्वाड्रेटिक है, उसके जो रूट्स है वो इक्वल रूट्स हैं। तो क्वाड्रेटिक के अगर रूट्स इक्वल हैं तो प्रोबेबिलिटी ऑफ द इक्वेशन क्या होगी। ठीक है, तो देखिए ए बी सी जो है वो कैसे ऑब्टेन हो रहे हैं, when we throw a dice thrice. एक डाई को जब मैंने तीन बार थ्रो किया तो उस पर जो भी नंबर आ रहे हैं वो ए बी सी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जैसे पहली बार थ्रो किया तो ए आ गया, दूसरी बार थ्रो किया तो बी आ गया, तीसरी बार थ्रो किया तो सी आ गया। अब ये यहां पे अगर हम टोटल की बात करेंगे तो मैंने बोला कि यार पहली डाई पे कितने नंबर आ सकते हैं, छह, दूसरी पे कितने आ सकते हैं, छह, तीसरी पे कितने आ सकते हैं, छह। तो हमारे पास सिक्स क्यूब जो है वो total number of total number of favourable event, total number of events हो जाएंगे। ठीक है, तो टोटल इवेंट हमारे पास हो गए 216। अब फेवरेबल कितने होंगे? फेवरेबल जो होंगे वो तब होंगे जब इस इक्वेशन के रूट इक्वल हो जाए। तो रूट इक्वल कब होता है सर? रूट इक्वल तब होता है जब डिस्क्रिमिनेंट क्वाड्रेटिक का जीरो होता है। तो डिस्क्रिमिनेंट कितना होता है sir? B square minus four A C अगर जीरो हो जाए तो b square minus four A C अगर जीरो हो जाए, वहां से मैं क्या बोल सकता हूं कि b square equal to b square equal to four A C हो जाए। ठीक है, अब यहां पे हम केसेस बनाएंगे कि यार कब कब ये पॉसिबल हो सकता है। जैसे यहां पर पहला केस अपन ने क्या बनाया कि sir b square equal to four A C बोल रहे हो, तो अगर b की वैल्यू टू हो जाए तो यार a इंटू सी का मान वन हो जाए। ठीक है, डाई पे देखो one two three four five six ही आ सकते हैं, तो टू डाला तो यहां तो वैल्यू फोर हो गई। अब राइट हैंड साइड में फोर आना चाहिए, इसका मतलब a इंटू सी की वैल्यू वन होनी चाहिए। A इंटू सी वन कब होगा? जब सर दोनों वैल्यू वन वन हो जाए। तो b की, a की और c की वैल्यू लेने का कितना तरीका है? एक। तो मैं बोलूंगा यहां पर जो नंबर ऑफ वेज है वो वन है। फिर मैंने कहा अच्छा थ्री लेंगे तो थ्री लेंगे तो दिख रहा है कि सर यहां पर ए एंड सी ना इंटीजर नहीं आएंगे, तो वो हम रिजेक्ट कर देंगे। वैसे ही वन लेंगे तो सर वन लेंगे तो भी ए एंड सी इंटीजर नहीं आएंगे, है ना। वो वन वाली वैल्यू जो है b इक्वल टू वन वाली वैल्यू भी जो है उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी ए एंड सी देखो मिनिमम वन हो सकता है। ए एंड सी मिनिमम वन होगा तो बी स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू चार हो सकती है। अगर किसी बच्चे ने बी वन लिया तो वो तो पॉसिबल है ही नहीं। ठीक है, तो हमने वन रिजेक्ट कर दिया, टू के कॉरस्पॉन्डिंग आंसर निकाले लिया, थ्री रिजेक्ट कर दिया। अगली जो बी की वैल्यू होगी वो क्या होगी? फोर। तो बी की वैल्यू जब फोर हुई तो यहां पर कितना आ गया? सिक्सटीन। सिक्सटीन आ गया। इसका मतलब a इंटू सी जो है वो किसके बराबर आना चाहिए? फोर के बराबर आना चाहिए। तो a इंटू सी फोर के बराबर कैसे आ सकता है सर? वन इंटू फोर हो जाए या टू इंटू टू हो जाए या फोर इंटू वन हो जाए। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग मेरे पास कितने ऑप्शन आ रहे हैं? तीन ऑप्शन आ रहे हैं। ठीक है, तो यहां पे तीन केस आ गए। अब हम बात करेंगे कि फाइव हो तो फाइव हो तो again A and C integer नहीं मिलेंगे, सिक्स हो तो सिक्स के कॉरस्पॉन्डिंग फिर से हमें आंसर मिल जाएगा। तो बी का मान अगर सिक्स लिया तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स, इसका मतलब ए इंटू सी नाइन होना चाहिए, तो नाइन कैसे हो सकता है सर? थ्री इंटू थ्री हो जाए, तो एक केस ही हो गया। तो टोटल यहां पर फेवरेबल जो इवेंट आ गए वो कितने आ गए? पांच आ गए। और आ, हमारे पास टोटल इवेंट कितने थे? 216। तो पांच बटा दो सौ सोलह ये हमारा क्या हो जाएगा? Final answer. So the final answer is five upon two by sixteen.
Next, total number of positive solution, PNC से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो आप देखिए कि पीएनसी प्रोबेबिलिटी के टोटल तीन सवाल हो गए अभी तक, ठीक है। तीसरा सवाल है ये पीएनसी के ऊपर है, पहले दो सवाल जो थे वो प्रोबेबिलिटी के ऊपर थे। तो total number of positive integral solution of this, इस तरह के क्वेश्चन हम लोग करते रहते हैं। यहाँ पे हम क्या कहते हैं कि x into y into z जो है वो किसके बराबर दे रखा है, 24। तो 24 को हम फैक्टर की फॉर्म में लिख लेंगे। तो फैक्टर की फॉर्म में क्या लिखते हैं, 2 की पावर 3 एंड 3 की पावर 1, ठीक है। 24 को ऐसे लिख लिया। अब x की जो वैल्यू है, x जो है वो पता नहीं क्या है, तो उसको मैंने लिख दिया सर जो भी हो वो 2 एंड 3 की फॉर्म में ही होगा। तो उसमें मैंने लिख दिया 2 की पावर अल्फा 1 एंड 3 की पावर के वन, ऐसे लिख दिया, ठीक है, x की वैल्यू को। सिमिलरली सर y जो है वो क्या होगा, तो अगेन मेरे को y नहीं पता यार y क्या होगा, तो y को भी मैंने 2 एंड 3 की फॉर्म में ऐसे लिख दिया और z को भी 2 एंड 3 की फॉर्म में ऐसे लिख दिया। आप x y z को कुछ भी लिखो, मल्टीप्लाई करने के बाद तो यार यही मिलना चाहिए। तो जब मल्टीप्लाई करोगे तो 2 की पावर में क्या क्या आएगा, r1 plus R two plus R three, left hand side में आएगा 2 की पावर में r1 plus R two plus R three, और ये वैल्यू जो है 2 की पावर 3 के बराबर होनी चाहिए। इसका मतलब r1 plus R two plus R three कितना होना चाहिए, 3 के बराबर होना चाहिए। अंडर the condition sir ये जो आर आई है, जो भी आपने ये आर में इक्वेशन लिखी है, ये 0 या 0 से बड़ी हो जाए। भाई आर वन जीरो हो सकता है, are to भी जीरो हो सकता है, आर थ्री भी जीरो हो सकता है ना। तो आर आई जो है वो 0 से 1। Similarly summation of k, K one plus K two plus K three जो है वो 1 के बराबर हो, और यहां भी कंडीशन क्या होगी कि सर जो के आई है वो 0 से बड़ा हो, है ना। हमें नहीं पता है कि के वन जो है वो 0 है या नहीं है, तो के आई भी 0 से बड़ा हो। तो अब हमें इसके क्या निकालने हैं, नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, n plus R minus one C R minus one. तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 3 प्लस टू सी टू, तो कितना आ गया फाइव सी टू। ऐसे यहां पर क्या आ जाएगा, 1 प्लस टू सी टू, तो कितना आ जाएगा थ्री सी टू। तो फाइनल आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा, five C two into three C two. तो ये वैल्यू जो आ रही है कैलकुलेट करके कितनी आ रही है, 30। तो 30 जो है option 4 is correct. Next करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्वाड्रेटिक के ऊपर था, है ना। तो क्वाड्रेटिक पे सिंपल सा क्वेश्चन दे रखा है, बोल रहा है यार ये जो क्वाड्रेटिक है उसकी integral values, the integral value of the integral value for which the inequality this is valid for every x belongs to R। ये इनइक्वालिटी हमेशा कब पॉजिटिव होगी, तो यार ये जो क्वाड्रेटिक है इसमें देख रहे हैं हम कि एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो कैसा दे रखा है, पॉजिटिव। एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट अगर पॉजिटिव है तो क्वाड्रेटिक ऑलवेज पॉजिटिव कब होती है, जब उसका डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो डिस्क्रिमिनेंट जो नेगेटिव है, क्योंकि इस केस में क्या होता है हमारा जो ग्राफ है वो ऐसा आता है, तो इसका डी हमेशा कैसा होता है, नेगेटिव होता है। तो डिस्क्रिमिनेंट मैंने नेगेटिव कर दिया, डी नेगेटिव किया, तो यहां से के का जो इंटरवल आ रहा है वो आ रहा है 2 से 4।
कि k की वैल्यू दो से चार होनी चाहिए, और k दो से चार में हमें पूछा कितनी इंटीजर वैल्यू है, तो यार एक ही वैल्यू दिख रही है, वो क्या दिख रही है, थ्री, तो थ्री इज द आंसर. तो answer one is correct. The integer k, k की कौन सी इंटीजर वैल्यू है जो इसको सेटिस्फाई कर रही है, तो थ्री दिख रहा है हमें, तो three is our answer. Next question करें, क्वेश्चन नंबर एटीन जो है ये हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन है, ठीक है, linear differential equation. Generally mains में लीनियर होमोजेनियस और वेरिएबल सेपरेबल पे ही क्वेश्चन रहता है, तो ये लीनियर का क्वेश्चन है। If the curve passes through origin and ये dy by dx दे रखा है, स्लोप देने का मतलब क्या है, स्लोप ऑफ टेंजेंट का मतलब क्या है कि सर ये dy by dx दे रखा है, तो dy by dx जो है हमारा वो इसके बराबर दे रखा है, dy by dx is equal to this, then this curve also passes through the point. तो बोला यार ये कर्व कौन कौन से पॉइंट से पास होगा, तो बेसिकली dy by dx दे रखा है, इसकी हेल्प से हमें कर्व की क्या पहले निकालनी पड़ेगी इक्वेशन, फिर हम देखेंगे कि वो कर्व कहां से पास हो रहा है। तो dy by dx को हमने थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया तो वो कुछ इस तरह की फॉर्मेट में नजर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो x minus two y plus four x minus two दिख रहा है, तो हम क्या करेंगे, y plus four को हम थोड़ी देर के लिए u मान लेते हैं एंड x minus two को थोड़ी देर के लिए t मान लेते हैं। अब क्योंकि आपने सर यहां सब्स्टिट्यूशन किया, y plus four की जगह u किया है और x minus two की जगह आपने t किया है, तो आपको dy by dx को भी फिर चेंज करना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, इसको डिफरेंशिएट किया, तो इसको लिख देंगे dy is equal to du and इसको लिख देंगे dx is equal to dt। तो dy by dx को क्या लिख सकते हैं, du by dt के बराबर लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये सारी वैल्यू उठा के हमने डाल दिया, तो dy by dx will be equal to what, du by dt। ये जो वैल्यू है हमारे पास, सॉरी, ये जो हमारे पास वैल्यू है, ये हमारे पास जो वैल्यू थी इसको हमने क्या लिया था, t लिया था, तो ये t स्क्वायर आ जाएगा। ये वैल्यू हमने क्या ली थी, u ली थी, तो t square plus u upon t, जब सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास ये आ गया। अब ये देखिए हमारी लीनियर वाली फॉर्म में यहां हमें दिखने लग गई है, d d u by d t, u by t को मैं लेफ्ट हैंड साइड में लाया तो ये मेरे पास लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बन गई, सिंपल सी है ये। तो यहां पर हम क्या करेंगे, इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे। इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो आएगा वो क्या आएगा, e की power integration of minus one by t d t, और इसकी वैल्यू जो आ रही है वो सॉल्व होके कितनी आ रही है, वन बाई टी आ रही है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया तो इक्वेशन लिखना लिखने का तरीका क्या होता है, u into integrating factor integration of ये जो हमारे पास वैल्यू बचती है into integrating factor dt। तो यहां से u by T और t upon d, t upon t कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो इसको इंटीग्रेट करेंगे तो ये वैल्यू हमारे पास इतनी आएगी। U and t की वैल्यू उठा के हमने यहां डाल दिया। अब यहां पर ये बोला था कि the curve और किस पॉइंट से पास होगा। पहले तो ये एक चीज हमें यहां दे रखी है कि जो हमारा कर्व है वो ओरिजिन से क्या हो रहा है, पास हो रहा है। तो पहले हम ये c की वैल्यू निकालेंगे, यार c की वैल्यू कितनी आएगी, तो हमने क्या किया, इसमें 0, 0 उठा के डाल दिया। जैसे ही हमने 0, 0 डाला तो हमारे पास देखिए क्या वैल्यू आ रही है, यहाँ पर 0 डाला तो ये आ गया माइनस टू, ये भी माइनस टू आ गया, तो c की वैल्यू 0 आ गई। c की वैल्यू 0 आते ही हमारे पास कर्व की इक्वेशन ये आ गई। ठीक है, कर्व आ गया। अब कौन सा पॉइंट है जो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो भाई वो चेक कर लेते हैं इसमें। जैसे पहला वाला अगर हम पॉइंट डालते हैं तो पहला वाला कितना आएगा, 9 आएगा, और यहां पर डालोगे तो कितनी वैल्यू आएगी, 2 आएगी। तो ये तो सेटिस्फाई नहीं, उल्टा बोल रहा हूं मैं, यहाँ पे हम 4 डालेंगे तो ये 8 आएगा, और यहाँ 5 डालोगे तो ये 9 आएगा। तो ये दोनों वैल्यू इसको, ये वाली वैल्यू इसको सेटिस्फाई नहीं कर रही है। 4, 5 भी अभी देखा था हमने कि 4, 5 डालेंगे, जैसे यहाँ पर 5 डालेंगे तो ये वैल्यू कितनी आएगी, 9, और ये 4 हो जाएगी, तो ये भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा है इसको। 4, 4 डाला तो भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा है इसको। लास्ट वाला पॉइंट क्या है, 5, 5, हाँ तो 5, 5 इसको क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है, तो option 4 is correct. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा मैथमेटिकल रीजनिंग से का क्वेश्चन है, है ना। यहाँ पे हमें बताना है कि ये जो है किसके इक्विवेलेंट है। जनरली बच्चे ट्रूथ टेबल से करते हैं, नहीं तो यहाँ पे अलजेब्रा से करिए, जल्दी बनेगा सवाल। ट्रूथ टेबल में क्या ऐसे अगर ऑप्शन दे देगा तो बहुत टाइम लगता है, ठीक है। तो जैसे पहला वाला हमारा जो है, एक चीज हमेशा इसमें ध्यान रखिए कि ए इंप्लाइज बी का मतलब क्या होता है। This is always equivalent to not A और बी, ये not a और बी के बराबर होता है, ये चीज ध्यान रखिए बस, ठीक है। तो बस इसको इस वाली फॉर्म में कन्वर्ट करिए। तो यहां पर सर लिखा हुआ है A implies B implies A, तो पहले मैं इसको क्या लिख दूंगा, A implies B implies A को इस वाली फॉर्मेट में लिखा जाए नॉट बी और ए। अब इसमें फिर से हम ये फॉर्मूला लगा दें ए इंप्लाइज बी वाला, तो हो जाएगा नॉट ए और नॉट बी और ए, ठीक है। यहां पर देखिए एसोसिएटिव लॉ लगेगा, तो नॉट ए और ए किसके बराबर आएगा सर, ये तो टॉटोलॉजी आएगा, और टॉटोलॉजी का किसी से भी यूनियन करते हो तो वो टॉटोलॉजी आएगा, या किसी से भी और लेते हो तो वो टॉटोलॉजी के बराबर आएगा। तो यहां से दिख रहा है कि जो हमारी गिवन स्टेटमेंट है वो एक टॉटोलॉजी है। अब हमें यह बताना है कि यार इनमें से कौन कौन सा ऑप्शन टॉटोलॉजी है। जैसे मैं पहला वाला ऑप्शन देखूं तो पहले वाले ऑप्शन में लिखा है, मैं डायरेक्टली कन्वर्ट कर रहा हूं इसको, नॉट ए और ए एंड बी।
ठीक है, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन लॉ लगाया तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, नॉट ए और ए एंड, ये आ गया, एंड करना है नॉट ए एंड बी, ये आ गया। हम देखते हैं कि सर ये तो टॉटोलॉजी आएगा और टॉटोलॉजी का किसी से भी एंड करोगे तो वही आएगा, तो सर ये वैल्यू आएगी not A and B, not A and B जो है वो हमेशा टॉटोलॉजी नहीं होता है, तो सर ऑप्शन ए नहीं होगा। ठीक है, सिमिलरली जब हम इसको करेंगे तो ये जो वैल्यू है ये नॉट ए और बी आ जाएगा, तो ये भी टॉटोलॉजी के बराबर नहीं होगा। थर्ड वाले में भी यहां पे हम बाई कंडीशनल को तोड़ देंगे इस तरह से, बाई कंडीशनल को क्या लिखेंगे, A implies B and B implies A. ठीक है, और फिर से जब हम अपना ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे तो हम देखेंगे ये वैल्यू क्या आएगी, नॉट ए और बी के बराबर आएगी, तो ऑब्वियस है सर ये भी टोटोलॉजी नहीं है। लास्ट वाले की बात कर ले, लास्ट वाला जो फोर्थ ऑप्शन है वो हो जाएगा नॉट ए और किसके साथ और करना है, ए और बी, तो ये तो दिख गया आंसर, यहीं पे दिख गया ये। सर इन दोनों को जब आप एसोसिएट करोगे तो ये टोटोलॉजी आएगा, और टोटोलॉजी का किसी के साथ भी और करते हो तो क्या आएगा, टोटोलॉजी आएगा, तो सर ये टोटोलॉजी है। तो यहां से हमें दिख रहा है कि option four is correct, fourth answer इसका करेक्ट आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन रोलिस थ्योरम के ऊपर है, और रोलिस थ्योरम की जो बेसिक कंडीशन होती है डायरेक्टली उसके ऊपर क्वेश्चन है, तो सिंपल सा क्वेश्चन दिया था ये भी। If the Rolle's theorem holds, अगर रोलिस थ्योरम इसमें लगती है तो यार रोलिस थ्योरम क्या कहता है कि एफ ए, अगर हमारा फंक्शन कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल है and F A equal to F B होता है तो कम से कम एक ऐसा सी होता है जहां पर एफ डैश सी किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर होता है। ठीक है, ये होती है कहानी, F A equal to F B होता है, ये है। ठीक है, तो हमने कहा ठीक है अगर रोलिस थ्योरम यहाँ होल्ड हो रही है तो f of one equal to f of two होना चाहिए। भाई ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, पॉलिनोमियल हमेशा कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल होता है, तो उसकी तो बात ही नहीं करनी है। F of one equal to f of two होगा तो f of one equal to f of two किया, वहां से ए एंड बी में एक रिलेशन आ जाएगा। फिर हम क्या बोलेंगे, एफ डैश सी, ये दे रखा है कि फोर बाई थ्री पे ये वैल्यू जीरो है, तो एफ डैश इसको डिफरेंशिएट किया और सी की जगह फोर बाई थ्री डाला, तो हमारे पास ए एंड बी में एक रिलेशन ही आ गया। पहली इक्वेशन और दूसरी इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो यहां से ए की वैल्यू हमारे पास फाइव आ रही है और बी की वैल्यू कितनी आ रही है, एट आ रही है। ए एंड बी का हमें ऑर्डर पेयर बताना है, तो फाइव कॉमा ए जो है, फाइव कॉमा एट ये ऑर्डर पेयर जो है वो इसको क्या करेगा, satisfy. So option one is correct, तो इसका जो आंसर आएगा वो वन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का है और इस तरह का क्वेश्चन आईआईटी में भी आ चुका है कई बार।
यहाँ पर एक सिक्स डिग्री का पॉलिनोमियल बोल रहा है, तो हमने एक सिक्स डिग्री का पॉलिनोमियल लिखा। और एक और चीज़ बोल रखी है यहाँ पर देखिए कि इसका जो लीडिंग कोएफिशिएंट है वो यूनिटी है, x की पावर सिक्स का जो कोएफिशिएंट है वो वन है। तो हमने सिक्स डिग्री का पॉलिनोमियल लिख दिया, x की power six plus a x की power five plus b x की power four plus c x cube plus d x square plus e x plus f, ऐसे लिख दिया। अब यहां पे देखिए ये जो चीज है कि जब ये x cube से fx को fx को जब x cube से डिवाइड कर रहा है और इसकी जब लिमिटिंग वैल्यू निकाल रहा है जीरो पर, तो ये वैल्यू जो है ये वन के बराबर दे रखी है। अब इसका हम इस्तेमाल कैसे करेंगे? इसका इस्तेमाल ऐसे करेंगे कि देखिए अगर x cube इसके नीचे आएगा तो वन बाई एक्स बचेगा और जीरो डालते ये इंफिनिटी बन जाएगा। तो सर अगर ये वाली तीनों टर्म बच गई तो दिक्कत कर देंगे, क्यों? क्योंकि फिर यहां पर not define आएगा, लिमिटिंग वैल्यू बना ही नहीं पाएगी। तो इसका मतलब इनके जो कोएफिशिएंट है ये सारे जीरो होंगे, ये सारे के सारे जीरो होंगे। तो डी ई एफ जीरो होगा। फिर x cube को x cube से डिवाइड किया तो बचेगा कितना, c। तो यहां से हमें समझ में आ गया कि c की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। ठीक है, तो जो बेसिकली हमारे पास पॉलिनोमियल आ जाएगा वो ये आ जाएगा। फिर f x is equal to क्या आएगा, x की पावर फाइव ए एक्स की एक्स की पावर सिक्स ए एक्स की पावर फाइव बी एक्स की पावर फोर और c की वैल्यू तो वन हो गई थी तो एक्स क्यूब। ये हमारे पास पॉलिनोमियल आ गया। अब आगे क्या बोला है इसने, इसने बोला है has extrema at one and minus one, one and minus one पे इसका मैक्सिमा या मिनिमा आ रहा है। तो हम बोलेंगे कि अगर यहाँ एक्सट्रीमा है तो एफ डैश एक्स जीरो होना चाहिए। तो हमने इसको डिफरेंशिएट किया और वन एंड माइनस वन इसमें डाले। एफ ऑफ वन डालने पर हमारे पास ये वैल्यू आ रही है, इसमें डिफरेंशिएट करके वन डाला तो ये वैल्यू जीरो और यहां से ये वैल्यू जीरो आ गई। देखिए यहाँ पर बेसिकली ए एंड बी में कितनी इक्वेशन आ गई है, दो इक्वेशन आ गई। इन दोनों इक्वेशन को जब मैंने सॉल्व किया तो ए की value minus three by five and B की वैल्यू कितनी आ गई, minus three by two. A and B की वैल्यू उठा के मैंने इक्वेशन में फिर से डाल दिया तो हमारे पास f x is equal to आ जाएगा एक्स की power six minus three by five x की power five minus three by two x की पावर फोर प्लस एक्स क्यूब। अब ये बोल रहा है कि यार फाइव इंटू एफ ऑफ टू बताओ क्या होगा, तो इसमें एक्स की जगह टू डाला और इंटू क्या कर दिया, फाइव कर दिया। तो हमारे पास x की जगह टू डालने पर हमारे पास ये वैल्यू आती है one forty four upon five, five से मल्टीप्लाई करके ये वैल्यू आ जाती है वन फोर्टी फोर। ठीक है, तो इसका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा वन फोर्टी फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, है ना, कंटिन्यूटी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो यहां पर बोला है यार कि ये आ, आ, कितने पॉइंट है जहां पर ये नॉन डिफरेंशिएबल होगा।
continuity and differentiability. तो बेसिकली यहाँ डिफरेंशिएबिलिटी पूछी है कि कितने ऐसे पॉइंट है जहां पे ये नॉन डिफरेंशिएबल होगा। ठीक है, तो हमें पता है कि अगर हम मॉडुलस की बात कर रहे हैं तो मॉडुलस में जो पॉइंट नॉन डिफरेंशिएबिलिटी के होते हैं वो कौन से होते हैं जहां पर ये जीरो होता है। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो ये जीरो कहां पर होगा सर, माइनस हाफ पर। इसकी बात करें तो ये जीरो कहां होगा सर, माइनस टू पर। और इसकी बात करें तो इसकी एक वैल्यू तो कितनी आ रही है, वन आ रही है, और एक वैल्यू आ रही है टू, टू नहीं माइनस टू है ना, तो दो वैल्यू इसमें आ रही है, ये आ रही है। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग दो वैल्यू, इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक वैल्यू और इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये वैल्यू आ गई। तो टोटल ये चार पॉइंट आ गए जहां पर ये फंक्शन नॉन डिफरेंशिएबल हो सकता है। अब है या नहीं ये हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए माइनस वन बाई टू पे ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है, ये भी डिफरेंशिएबल है, ये डिफरेंशिएबल नहीं है। तो non differentiable plus differentiable plus differentiable overall क्या आएगा, नॉन डिफरेंशिएबल। तो माइनस हाफ पर ये डिफरेंशिएबल नहीं है। ठीक है, चलो एक पॉइंट मिल गया। सिमिलरली वन की बात करें तो वन पे सर ये डिफरेंशिएबल नहीं है, वन पे ये डिफरेंशिएबल है और ये भी डिफरेंशिएबल है। ठीक है, ये भाई नॉन डिफरेंशिएबल सिर्फ माइनस टू पे है, वन पे तो डिफरेंशिएबल ही है, तो वन पे ये भी डिफरेंशिएबल है, ये भी डिफरेंशिएबल है, तो सर वन पे भी ये नॉन डिफरेंशिएबल आएगा। क्यों? डिफरेंशिएबल प्लस डिफरेंशिएबल क्या होता है, डिफरेंशिएबल होता है, एंड प्लस नॉन डिफरेंशिएबल क्या होता है, नॉन डिफरेंशिएबल। अब सर मुद्दा फंसा है माइनस टू, क्या माइनस टू पे ये फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा या नहीं होगा? तो माइनस टू पे क्या दिक्कत है कि भाई ये डिफरेंशिएबल है माइनस टू पे, ये नॉन डिफरेंशिएबल है और ये भी नॉन डिफरेंशिएबल है। Sir non differentiable plus non differentiable क्या होता है पता नहीं। तो अब ये डिफरेंशिएबल है या नहीं है ये कैसे बताएंगे अपन? तो मैंने क्या किया, इसके फैक्टर बना लिए, इसके फैक्टर बनाए और यहां पर फैक्टर बनाने के बाद हमारे पास ये कहानी आ जाएगी। क्या आ गई कहानी? Mod of two x plus one minus mod of x plus two into three minus mod of x minus one. ये हमारे पास कहानी आ गई। अब हमें ये बताना है कि सर माइनस टू पे डिफरेंशिएबल है या नहीं। माइनस टू डालने पर देखिए माइनस टू पे ये जो फंक्शन है ये तो डिफरेंशिएबल है, तो इसकी तो हमें टेंशन है नहीं। इस वाले की बात करनी है कि क्या ये फंक्शन माइनस टू पे डिफरेंशिएबल है या नहीं। माइनस टू पे अगर ये वाली वैल्यू की हम बात करें तो देखिए जीरो आ रहा है, इसको माइनस टू पे जीरो आ रहा है, तो इसको ऐसे लिख देते हैं कि ये कहानी माइनस टू पे जीरो आ रही है। तो कभी भी अगर हमारे पास इस तरह का फंक्शन आए कि भाई ये नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन है लेकिन इनटू जी एक्स हमारा डिफरेंशिएबल फंक्शन है एंड माइनस टू पे जिस पॉइंट की हम बात करें वहां पर वो वैल्यू जीरो आ रही है, तो ये जो फंक्शन होता है ओवरऑल कैसा हो जाता है, डिफरेंशिएबल हो जाता है। क्या कहना चाह रहा हूं मैं कि जैसे f of minus two into g of minus two आ गया। मान लीजिए मैं बोल रहा हूं ये जो फंक्शन है ये कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल है एंड इसकी वैल्यू जीरो है, वैल्यू इज जीरो, और ये जो फंक्शन है ये नॉन डिफरेंशिएबल है, तो भी जब जीरो से इसको मल्टीप्लाई करेंगे ना तो इस पॉइंट पे ये फंक्शन हमारा कैसा आ जाता है, डिफरेंशिएबल आ जाता है। तो सर यहां पर ये फंक्शन कैसा हो गया, डिफरेंशिएबल, और ये भी कैसा हो गया, डिफरेंशिएबल। तो माइनस टू पर ये फंक्शन ओवरऑल कैसा आएगा, डिफरेंशिएबल आएगा। तो नॉन डिफरेंशिएबिलिटी का जो पॉइंट आ रहे हैं वो सिर्फ दो पॉइंट आ रहे हैं, एक माइनस हाफ आ रहा है और एक क्या आ रहा है, वन आ रहा है। तो टू पॉइंट्स जहां पर ये नॉन डिफरेंशिएबल है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। नेक्स्ट देखें, Next question area under the curve का है। सिंपल सा क्वेश्चन दे रखा है आपको, आ, बोला है कि भाई साइन एंड कॉस जो है ऐसे इनफाइनाइट जगह काटते हैं, आपके पास ये जो एक रीजन, कोई भी एक रीजन है, ठीक है, उनके बीच का आपको क्या निकालना है, एरिया, सबका एरिया। ये जितने रीजन आएंगे ना, जैसे आगे भी काटेगा, ये इस ग्राफ को अगर मैं आगे एक्सटेंड करूं है ना, तो ये ग्राफ ऐसे आगे काटेगा, तो ये जो रीजन है इसका एरिया निकालो, या ये जो हमने पहले ही बना रखा है इसका एरिया निकालो, ये एरिया सबका क्या आएगा, सेम आएगा। तो बोला यार इसका एरिया जो आएगा अगर वो ए है तो ए की पावर फोर की वैल्यू क्या होगी। अपने को पता है कि जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन इनका आता है वो क्या आता है, pi by four and five pi by four. अगर मैं जीरो से टू पाई के बीच में बात करता हूं, ये जो पहला ऊपर वाला ग्राफ है साइन का, ये कॉस का है, तो area bounded by the curve क्या हो जाएगा, sine x minus cos x in the interval pi by four से फाइव पाई बाय फोर, ठीक है। तो इसकी जब हमने वैल्यू को इंटीग्रेट करके निकाला तो ये जो वैल्यू आ रही है हमारे पास आ रही है टू रूट टू, ठीक है। कैलकुलेट करके टू रूट टू आ रही है, इसकी फोर्थ पावर निकालनी है हमें, तो टू रूट टू की पावर फोर कितना आ जाएगा अपने पास, सिक्सटी फोर। तो इसका जो आंसर आ रहा है वो कितना आ रहा है, सिक्सटी फोर आ रहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये कि A one A two A three A N, ये स्क्वायर्स दे रखे हैं, length of side of A N, A N की जो साइड की लेंथ है वो length of diagonal of A N plus one के बराबर है, ठीक है। तो ए एन प्लस वन, मान लीजिए length of side of A N जो है वो ए है, length of side of A N क्या है, ए है, तो is equal to length of A N plus one. तो ए एन प्लस वन जो है उसका जो डायगोनल होगा वो रूट टू ए हो जाएगा, कितना हो जाएगा, रूट टू ए। तो अगर मेरे को बोला जाए कि सर उसके साइड की लेंथ के बारे में बात करो तो हम क्या बोलेंगे, वो जो वैल्यू आएगी भाई, इसकी लेंथ अगर हमारे पास ए है, ए, तो जो डायगोनल की लेंथ होगी वो कितनी हो जाएगी, रूट टू ए के बराबर। ये क्या कह रहा है, length of diagonal of A N plus one, A N plus one का जो डायगोनल है वो length of side of A N के बराबर है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर length of side of A one बारह है तो ए टू की जो लेंथ ऑफ साइड होगी वो कितनी हो जाएगी, बारह अपॉन रूट टू हो जाएगी। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि मैंने बोला कि ये जो लेंथ है ये बारह है, ए वन मतलब ये पूरी वैल्यू बारह है, तो ये जो ए की वैल्यू आएगी ये बारह बाई रूट टू आ जाएगी। तो ये जो वैल्यू आ रही है किसकी लेंथ आएगी, ये ए एन प्लस वन की साइड की लेंथ आ जाएगी। ठीक है, तो यहां पर हम बोलेंगे ये जो वैल्यू आएगी ये ट्वेल्व, ट्वेल्व अपॉन रूट टू आ जाएगी। ऐसे ही अगर मैं ए थ्री की बात करूंगा तो उसको फिर रूट टू से डिवाइड करना पड़ेगा, तो वो वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व डिवाइड बाय रूट टू का होल स्क्वायर। ऐसे ही अगले वाले की बात करूंगा तो ये रूट टू रूट टू से हम क्या करते जाएंगे, डिवाइड करते जाएंगे। तो देखिए ए टू वाले में रूट टू आ रहा है, ए थ्री वाले में रूट टू स्क्वायर आ रहा है, तो ए एन वाले में क्या आएगा, रूट टू की पावर एन माइनस वन। तो ये हमारा फॉर्मूला बन गया एक, क्या बन गया, एनथ जो है उसकी जो लेंथ है वो हमारे पास आ गई ट्वेल्व डिवाइड बाय रूट टू की पावर एन माइनस वन, ये आ गई। अब हमें एरिया की बात करनी है तो ए आर एरिया क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर होगा, तो इसका स्क्वायर कर दिया हमने, और ये बोला है जो एरिया है इसका इज लेस देन वन है, ए एन का जो एरिया है इज लेस देन वन है, तो area is less than one कर दिया। यहां से हमारे पास ये इनइक्वलिटी क्रिएट होगी, क्या क्रिएट होगी, 144 इज लेस देन टू की पावर एन माइनस वन। अब हमें ये बताना है कि यार एन की ऐसी कौन सी वैल्यू है जो इसको क्या कर रही है, सेटिस्फाई कर रही है। ठीक है, the smallest value of n, n की सबसे लीस्ट वैल्यू हमें बतानी है जो इसको सेटिस्फाई कर रही है। ठीक है, तो अगर हम देखें कि एन टू की पावर सेवन, टू की पावर सेवन की बात करें तो ये वैल्यू अपने पास आ जाएगी 128। ठीक है, और टू की पावर एट करेंगे तो वो इससे क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। तो बिल्कुल हमें तो बड़ी वाली चाहिए, तो हम ये बोलेंगे कि यहां पर ये n माइनस वन की जो वैल्यू है ये एट के बराबर आ जाए, n माइनस वन एट आ जाए। इसका मतलब क्या हुआ कि यहां से हम बोलेंगे कि n की वैल्यू कितनी आ जाए, नाइन आ जाए। तो अगर n की वैल्यू हम नाइन यहां डालेंगे तो ये आएगा टू की पावर एट एंड टू की पावर एट टू फिफ्टी सिक्स आएगा, और टू फिफ्टी सिक्स जो है वो इससे क्या होगा, बड़ा होगा। तो n इक्वल टू नाइन जो है वो इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई। तो इसका आंसर आ जाएगा n equal to nine. Next question देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें एक मैट्रिक्स दे रखा है, ठीक है, X Y Z Y X Y Z Y Z X Z X Y, ये हमारे पास एक मैट्रिक्स है और यहां पर हमें ये वैल्यूज दे रखी है कि यार ये वैल्यू पॉजिटिव है, एक्स वाई जेड का मान टू है। If A square equal to identity matrix तो X cube Y cube and Z cube की वैल्यू बतानी है। ठीक है, यहां पर देखिए कि हम हम पहले चीज जो बोल रहे हैं कि A square equal to I three है, तो A into A is equal to I के बराबर किया। अब जब हम पहली रो एंड पहले कॉलम को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आएगा X square plus Y square plus Z square, और ये वैल्यू किसके बराबर आएगी, वन के बराबर आएगी। तो यहां से हमने ये लिख लिया। फिर हमने पहली रो को जब इससे मल्टीप्लाई किया तो हम देख रहे हैं कि हमारे पास क्या आएगा, X Y Y Z Z X, X Y plus Y Z plus Z X की वैल्यू जीरो आ जाएगी, हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो ये हमारे पास वैल्यू आ गई कि x square plus Y square plus Z square one है और x y z, x y plus y y z plus z x की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो आ रही है। अगर हम इसको डिटरमिनेंट वाले मेथड से सॉल्व करें कि यार determinant of A square is equal to determinant of I, तो यहां से हमें आ जाएगा कि डिटरमिनेंट ऑफ ए की दो वैल्यू आएंगी sir, plus minus determinant of I क्या होता है, प्लस माइनस वन होता है। तो यहां पर जब स्क्वायर को आप अंडर रूट लेंगे तो यहां पर क्या आ जाएगा, प्लस माइनस वन के बराबर आ जाएगा। ठीक है, तो डिटरमिनेंट की वैल्यू जो है वो प्लस माइनस वन के बराबर आ जाएगी। तो determinant of A plus minus one आ गया। अब डिटरमिनेंट ऑफ ए बेसिकली है क्या, डिटरमिनेंट ऑफ ए की वैल्यू लिखी जाए तो ये आ जाएगा minus time summation of A, summation of A square, summation of A square minus summation of A B, ये आ जाएगा। अब देखिए समेशन ऑफ ए बी ये जो वैल्यू है बेसिकली वो आपने कितना लिख रखा है, zero. Summation of A square की वैल्यू मतलब X square plus Y square plus Z square की वैल्यू आपने कितनी लिख रखी है, वन। एंड ये जो वैल्यू है summation of one, summation of A, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू देखो हम कैसे निकाल सकते थे, फॉर्मूले से भी निकाल सकते थे। कौन से वाले फॉर्मूले से हम बोल सकते थे कि x plus y plus z का होल स्क्वायर कितना होता है यार, summation of x square plus twice summation of x y. Summation of x y तो कितना है, जीरो है, और ये वैल्यू हमने निकाली है कि ये वैल्यू कितनी है, वन, तो एक्स वाई जेड का समेशन जो है ये प्लस माइनस वन आएगा। लेकिन इसे बोला था कि एक्स वाई जेड, यार ये ऐसे लिखो, समेशन ऑफ एक्स लिखो, समेशन ऑफ एक्स की जो वैल्यू है ये वन आएगी। ठीक है, क्यों आएगी, सब प्लस माइनस वन होती है, लेकिन यहां पर इसने बोला था कि x plus y plus z कैसा है, पॉजिटिव है, तो माइनस वन रिजेक्ट कर दिया, तो समेशन ऑफ एक्स की वैल्यू वन आ गई। अब ये समेशन ऑफ एक्स की वैल्यू वन आ गई तो ये वैल्यू भी कैसी आएगी, पॉजिटिव वन आएगी। तो मैं ये देखा हूं कि डिटर्मिनेंट की वैल्यू यहां से कैसी आएगी, नेगेटिव आएगी। ठीक है, डिटर्मिनेंट कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। तो यहां पर हम दो जो वैल्यू हमारे पास आ रही थी, एक प्लस वाली और एक माइनस वाली, उनमें से हम माइनस वाली वैल्यू रख लेंगे। Determinant of A equal to कितना हो जाएगा, माइनस वन। ठीक है, ये समझ में आ रहा है कैसे लिया हमने। हमने बोला ये वैल्यू पॉजिटिव है, ये वैल्यू भी पॉजिटिव है, तो ओवरऑल डिटरमिनेंट की वैल्यू कैसी आनी चाहिए, नेगेटिव आनी चाहिए थी। तो यहां पर हमारे पास दो वैल्यू आई थी, उनमें से एक वैल्यू हमने रख ली, that is minus one. तो माइनस वन रखने के बाद हमारे पास डिटरमिनेंट की वैल्यू ये आ गई। अब यहां से हमारी कहानी अभी भी कंप्लीट नहीं हुई है। हमें क्या क्या मिल गया, समेशन ऑफ एक्स मिल गया, हमें क्या क्या मिल गया, x square plus y square plus z square मिल गया, x y y z z x मिल गया। लेकिन हमें वैल्यू निकालनी है x cube y cube z cube की। तो हम फिर से वही आए, डिटरमिनेंट ऑफ ए का फॉर्मूला फिर से लिख दें। तो डिटरमिनेंट ऑफ ए क्या होता है, minus time x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, इसके बराबर होता है। ठीक है, ये वैल्यू के बराबर आएगा। ओके, एक्स वाई जेड की value, x into y into z की वैल्यू निकाली नहीं है अभी, वो निकालनी पड़ेगी, x into y into z. अच्छा, x into y into z दे रखा है हमें, x into y into z कितना दे रखा है, टू दे रखा है। तो ये वैल्यू टू दे रखी है, बस काम खत्म हो गया अपना। तो ये वैल्यू टू दे रखी है, ये वैल्यू अभी हमने निकाल लिया कितनी है, माइनस वन है। तो यहां से देखिए कि हमारे पास x cube plus y cube plus z cube, इसकी वैल्यू कितनी आ गई, सेवन। ये सिक्स हो गया, उधर जाएगा तो plus one, six plus one कितना हो जाएगा, सेवन। तो seven is our final answer. इस क्वेश्चन में देखते हैं, मैट्रिक्स के ऊपर क्वेश्चन दे रखा है। यहां पर आपको एक मैट्रिक्स दे रखा है, I plus A and I minus A inverse को मल्टीप्लाई करके ये बोल रहा है कि ये जो मैट्रिक्स आ रहा है ये A minus B, A minus B, B A matrix आ रहा है। तो यहां से ए एंड बी की वैल्यू उठा के फिर अपने को ये स्क्वायर का सम निकालना है। तो सिंपल क्वेश्चन है बेसिकली, ये जो बोल रहा है वो प्रोसेस पूरा करते जाए। आई प्लस ए, इसमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स जोड़ेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा, वन, यहाँ माइनस टेन थीटा, यहाँ टेन थीटा बाई टू और यहाँ वन आ जाएगा। तो अपने पास आई प्लस ए की वैल्यू ही आ जाएगी। आई माइनस ए करेंगे तो जब इसमें से इसको घटाएंगे तो हमारे पास बेसिकली यहां पर ऐसा आ जाएगा, वन माइनस माइनस क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, तो one plus tan theta minus tan theta by two and one आ जाएगा। ठीक है, तो आपके पास ये आई माइनस ए की वैल्यू ये आ जाएगी। अब इसका हमें क्या निकालना है, इनवर्स। इनवर्स निकालने के लिए पहले हमें इसका क्या निकालना पड़ेगा, डिटरमिनेंट। तो इसका जब हम डिटरमिनेंट की वैल्यू निकालेंगे तो determinant of I minus A is equal to one plus tan square theta by two, theta by two है, तो ये आ जाएगा, ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास secant square theta by two, ठीक है। तो डिटरमिनेंट की वैल्यू आपके पास secant square theta by two आया। और फिर हम इसका एडजॉइंट मैट्रिक्स निकालेंगे, तो इसका जो एडजॉइंट मैट्रिक्स आता है वो हमारे पास ये आ जाता है। अब ये बोल रहा है कि इसको i plus ए को i minus ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करना है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा पहला था और divide by one divide by secant square theta into this, ये दूसरा वाला था। इसको मल्टीप्लाई किया तो row into column multiplication use करेंगे, तो जब मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया one minus tan square theta by two. यहां पर देखिए क्या आ जाएगा, minus two tan theta by two, ऐसे ही अगले में आएगा two tan theta by two और ये आ जाएगा one minus tan square theta by two. ये बोला है ये जो वैल्यू है ए के बराबर है और ये जो वैल्यू है ये वाली, इस वैल्यू को बी के बराबर बोल रहा है, ठीक है। तो ए की वैल्यू बेसिकली क्या आ गई, one minus tan square theta by two divide by secant square theta by two, और बी की वैल्यू बेसिकली कितनी आ गई, two tan theta by two divide by secant square theta by two. अब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, A square plus B square, तो हमने इसका स्क्वायर किया, इसका स्क्वायर किया और दोनों को क्या कर दिया, ऐड किया। तो जब स्क्वायर किया तो नीचे तो सीकेंट स्क्वायर फोर थीटा आ गया, यहां आ गया one minus tan square theta by two का square and two tan theta by two का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा four tan square theta by two. इसको जब हम खोलेंगे तो क्या आएगा, A square plus B square minus two A B and plus two A B. तो बेसिकली क्या होगा, यहां पे ये जो four tan square theta by two है वो minus two tan square theta by two से कपल होके क्या बन जाएगा, plus two tan square theta by two. तो ये बेसिकली बन जाएगा one plus tan square theta by two का होल स्क्वायर। ये जो वैल्यू है ये और ये दोनों क्या हो जाएंगी, कैंसिल आउट, क्योंकि one plus tan square theta by two basically क्या होता है, secant square theta by two ही होता है, तो ये कट जाएगा। तो यहां पर ये वैल्यू कट के वन आ जाएगी, तो हमारे पास फाइनली यहां पर जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, थर्टीन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो आ, ये बोला था कि total number of total number lying between 100 to 1000 that can be formed with the digit this, repetition of the digit is not allowed uh, and are divisible by 3 and uh, 3 और 5। ठीक है, ऐसे कितने नंबर होंगे जो 100 और 1000 के बीच में होंगे, इन डिजिट्स को ही यूज करना है, रिपीटेशन यहाँ अलाउड नहीं है, and are divisible by either 3 और 5, तीन या पांच से डिविजिबल होने चाहिए। तो पहले तो हम बात कर लें कि यार वो तीन डिजिट नंबर जो तीन से डिविजिबल है, तीन से डिविजिबल है तो यार इसमें तीन ही नंबर लेने हैं, दो नंबर हमें हटाने पड़ेंगे। अच्छा, इनका सम देखो कितना आ रहा है, तो इनका सम सर 15 आ रहा है, तो जो दो नंबर हटाओगे वो तीन के मल्टीपल में हो, अगर उनका सम तीन के मल्टीपल में हटाओगे तो जो बचे हुए नंबर होंगे वो भी तीन के मल्टीपल में ही आएंगे, ठीक है। तो जैसे कि पहला ग्रुप हमने हटाया one and three, one and two, one and two क्यों हटाया? क्यों देखो वन प्लस टू कितना होता है थ्री। तो अगर आपने पंद्रह में से तीन हटाए तो बाकियों का सम कितना आएगा, बारह आएगा। तो वो तो जो नंबर होंगे तीन नंबर वो हमेशा तीन से क्या होंगे, डिविजिबल, ठीक है। तो वन एंड टू हटाया हमने तो अगला जो हमारे पास कॉम्बिनेशन बचेगा वो क्या बचेगा, थ्री फोर फाइव। इन थ्री फोर फाइव को तीन जगह अरेंज करने का कितना तरीका है, थ्री फैक्टोरियल। सिमिलरली अगला नंबर कौन सा हटाएंगे सर, one and five. One five कितना हो गया, सिक्स हो गया। ये हटाया तो जो बचा हुआ नंबर है देखो क्या है, two three four. Two three four का सम कितना आ रहा है, ट्वेल्व आ रहा है। तो सर हाँ ये नंबर भी तीन से डिविजिबल होगा, कैसे भी आप अरेंज कर लो। तो टू थ्री फोर को तीन जगहों पे अरेंज करने का फिर से कितना तरीका हो गया, थ्री फैक्टोरियल। अगला नंबर टू फोर है ना, अगला कॉम्बिनेशन जैसे टू थ्री लिया तो टू थ्री तो सम फाइव आ रहा है, तो सर जो बचे हुए नंबर है उनका जो सम आएगा वो तीन से डिविजिबल नहीं होगा, ठीक है। तो हमने टू थ्री रिजेक्ट कर दिया, फिर हमने क्या देखा टू फोर, टू फोर का सम कितना आ रहा है, सिक्स आ रहा है। तो टू फोर को हटाने के बाद हमारे पास जो नंबर बच रहा है वो क्या बच रहा है, one three five. One three five का सम जो है हाँ सर तीन से डिविजिबल है, तो इसको अरेंज करने का फिर से कितना तरीका है, थ्री फैक्टोरियल, ठीक है। अगला देखें तो सर देखो टू फाइव नहीं चलेगा, अब थ्री फोर भी नहीं चलेगा, थ्री फाइव का सम एट आता है, ये भी काम का नहीं है। फोर फाइव, फोर फाइव का सम नाइन आता है, तो फोर फाइव को हटा दिया तो बचे हुए तीन नंबर कौन से हो गए, वन टू थ्री। तो इनको अरेंज करने का तरीका कितना हो गया, थ्री फैक्टोरियल, तो ये भी छह तरीका हो गया। तो तीन से डिविजिबल जो नंबर हैं वो ऐसे कितने हो गए, six plus six plus six, eight, total कितने हो गए, ट्वेंटी फोर। अब पांच से डिविजिबल चाहिए, पांच से डिविजिबल चाहिए तो यार सब पांच से डिविजिबिलिटी में लास्ट डिजिट पे पांच आ जाए, बस हमें ये ध्यान रखना है। तो लास्ट डिजिट पे पांच रख दिया, अब पहली वाली डिजिट पे कितना रख सकते हैं, कोई भी चार, अगली डिजिट पे कितना रख सकते हैं, कोई भी तीन, तो इसका आंसर बारह आ जाएगा। लेकिन देखो जब आपने बोला सर तीन से डिविजिबल, तो सर इसमें पांच वाले भी हो सकते हैं, और जब तुमने बोला पांच से डिविजिबल तो इसमें तीन वाले भी हो सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, जैसे ये एन ए तीन से डिविजिबल, ये एन बी है पांच से डिविजिबल, तो जो दोनों से डिविजिबल है वो वाले घटाने पड़ेंगे, है ना, क्योंकि एन ए यूनियन बी कितना आता है, N A plus N B minus N A intersection B, तो ए इंटरसेक्शन बी वाले घटाने पड़ेंगे। किसके किसके होने चाहिए सर, तीन से भी हो एंड पांच से भी हो। तो हम क्या करते हैं, तीन वाले में वो कॉम्बिनेशन उठा लेते हैं जो पांच से भी होंगे। तो एक ग्रुप देखो दिख रहा है तीन चार पांच, और दूसरा ग्रुप दिख रहा है एक तीन पांच, बस यही नंबर पांच से भी डिविजिबल हो सकते हैं। अब कैसे होंगे कि सर लास्ट डिजिट पे तो पांच रख दिया, बाकी दोनों को अरेंज करने का टू फैक्टोरियल तरीका।
लास्ट डिजिट पे पांच रख दिया और बाकी दोनों को अरेंज करने का अगेन टू फैक्टोरियल तरीका। तो टोटल ये कितने तरीके हो गए, चार तरीके। ये कौन से चार तरीके हैं, जो तीन से भी डिविजिबल है, पांच से भी डिविजिबल है, तो वो वाले तरीके जो है इसमें से घटा दिया, तो हमारा टोटल आंसर कितना आ जाएगा, थर्टी टू। तो final answer is thirty two. Next देखते हैं, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में हमें वेक्टर का क्वेश्चन दे रखा है। इस तरह का क्वेश्चन भी आईआईटी में पहले आ चुका है, तो काफी सारे क्वेश्चन देखिए तो आईआईटी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन इन लोगों ने उठा लिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन की हम बात करें तो यहां पर R cross A is equal to C cross A दे रखा है। एक तरफ लाइए तो देखिए क्या आएगा, R minus C cross A equal to zero. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि R minus C and A जो है ये कैसे होंगे, कोलिनियर होंगे। अगर ये कोलिनियर है तो यहां से मैं बोल सकता हूं R minus C is equal to lambda A. R minus C जो है वो लैम्डा ए के बराबर आएगा, तो ये जो कहानी है हमारे पास ये आ जाएगी, R is equal to C plus lambda A. अब हमने क्या किया, जो हमें दे रखा है उसकी हेल्प लेते हैं। इसने बोला कि B के साथ डॉट करोगे तो वैल्यू जीरो आएगी, तो मैंने इस इक्वेशन को B के साथ डॉट किया तो R dot B, C dot B, lambda A dot B ये आ गया। R dot B zero है तो ये वैल्यू जीरो के बराबर आ गई। C एंड B पता है हमें, इन दोनों का डॉट किया तो देखो C डॉट B यहां आ गया वन और ये भी आ गया वन, तो ये टू आ गया। एंड A डॉट B की बात करें, इसका इससे डॉट करेंगे तो ये वैल्यू आएगी वन और ये वैल्यू आएगी माइनस टू, तो ये बेसिकली माइनस वन आएगा। तो यहां से हमारे पास रिलेशन आ गया two minus lambda equal to zero, two minus lambda equal to zero, two minus lambda अगर जीरो के बराबर है तो यहां से हमारे पास आ गया लैम्डा इक्वल टू टू, तो लैम्डा इक्वल टू टू हमने इस इक्वेशन में डाल दिया। तो r is equal to C, lambda की वैल्यू कितनी आ गई थी टू ए, ये आ गया। अब ये बोला है यार r डॉट ए बताओ, तो इसका a के साथ डॉट कर दो, बस आ गया आंसर आपके पास। तो r dot A is equal to C dot A plus two mod of A square, C dot A and two mod of A square. तो ये वैल्यू निकालो, C डॉट A की वैल्यू कितनी आ रही है, A का अगर C से डॉट करते हैं तो ये आ गया वन, ये आ गया माइनस टू और ये आ गया वन, तो ये जीरो आ गया, plus two mod of A square कितना आ रहा है, तो मॉड ऑफ ए स्क्वायर आ रहा है अंडर रूट ऑफ सिक्स आ रहा है, तो इसका स्क्वायर सिक्स हो जाएगा, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेल्व आ जाएगी। तो आर डॉट ए की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, ट्वेल्व, तो आंसर इज ट्वेल्व. ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन था ये भी।
नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन जो है डिटर्मिनेंट के ऊपर क्वेश्चन है हमारा, है ना। यहाँ पर ये बोल रहा है कि ये जो तीन इक्वेशन दे रखी है, बेसिकली ये तीन प्लेन है, इसके कितने सॉल्यूशन है, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन है। तो अगर इन तीन इक्वेशन के इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन है तो हम इसका D, D one Cramer's rule जो हम पढ़ते हैं वो हमें चेक करना पड़ेगा। तो हमने इसका डी निकाला, डी कैसे निकालते हैं, जो कॉफिशिएंट होते हैं वहां से जो डिटर्मिनेंट आता है, तो K one two three minus one minus two minus two minus two minus four. इसको देखो तो ये वैल्यू किसके बराबर आ रही है, जीरो के बराबर आ रही है। सर ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि column two and column three same आ रही है। देखो इसमें से टू निकालो, सेम आ रही है, तो हमारे जो डी की वैल्यू है वो जीरो आ रही है। अब डी वन की बात करें तो डी वन में हम क्या करते हैं कि जो पहला हमारा कॉलम होता है उसको किससे रिप्लेस कर देते हैं, वन टू थ्री से, तो वो वैल्यू भी कितनी आएगी, जीरो आएगी। तो सर डी भी जीरो आ गया, डी वन भी जीरो आ गया, डी टू भी जीरो आना चाहिए, डी थ्री भी जीरो आना चाहिए। अगर सारे जीरो होंगे तो हमें दिख रहा है कि ये जो इक्वेशन है ना, ये जो है ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन को रिप्रेजेंट करेंगे, क्योंकि इनमें से कोई भी दो इक्वेशन जो है वो पैरेलल नहीं आ रही है फिर, ठीक है। तो हम ये कहेंगे कि डी भी जीरो होना चाहिए, वो तो हो चुका है, डी वन भी जीरो होना चाहिए, डी टू भी जीरो होना चाहिए और डी थ्री भी जीरो होना चाहिए। डी टू क्या होता है कि हम जो सेकंड कॉलम था इसका, इसको किससे रिप्लेस कर देंगे, वन टू थ्री से। तो वन टू थ्री से रिप्लेस करके जब इसको जीरो करते हैं तो यहां से डी की डी जीरो करने पर के की वैल्यू आती है ट्वेंटी वन। सिमिलरली डी थ्री जब जीरो करते हैं, डी थ्री कैसे आता है कि हम सेकंड जो हमारा कॉलम है उसको वन टू थ्री से रिप्लेस करते हैं, तो सेकंड कॉलम को वन टू थ्री से रिप्लेस किया और इसको जीरो किया, तो यहां से भी k इक्वल टू कितना आ गया, ट्वेंटी वन। तो मैं देख रहा हूं k इक्वल टू ट्वेंटी वन एक ऐसी वैल्यू आ रही है जिस पर ये चारों जीरो है। अगर मान लीजिए सर यहां पर तो जीरो k इक्वल टू ट्वेंटी वन आता, अगर यहां ट्वेंटी टू आता तो, तो गड़बड़ हो जाता। क्यों? क्योंकि जहां पर सारे जीरो है हमें वो वैल्यू लेनी है। अगर तीन जीरो है और चौथा जीरो नहीं है तो वो फिर हमारा इनफाइनाइट सॉल्यूशन का केस आ जाएगा, इनफाइनाइट नहीं नो सॉल्यूशन का केस आ जाएगा, तो वो गड़बड़ हो जाएगा। तो यहाँ पे क्योंकि k इक्वल टू ट्वेंटी वन एक ऐसी वैल्यू है जो सबको सेटिस्फाई कर रही है, इस पर चारों वैल्यू जीरो आ रही है, तो k इक्वल टू ट्वेंटी वन जो है वो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन में देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में locus of point of intersection of is a conic whose eccentricity. Simple सा क्वेश्चन दे रखा है, बोला है कि दो लाइनें हैं, दो लाइनों का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का लोकस है वो एक कोनिक है, तो उस कोनिक का एसेंट्रिसिटी बताना है। तो ठीक है, यहां हमें दिख रहा है कि यार यहाँ सर लोकस वाली बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ वेरिएबल ये वेरिएबल k है तो k को हम चेंज कर रहे हैं तो लाइन चेंज हो रही है, लाइन चेंज हो रही है तो उनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो इस वजह से यहाँ पे लोकस क्रिएट हो रहा है। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, इन दोनों लाइनों को सॉल्व कर लेंगे। तो लाइन वन है हमारे पास, लाइन टू है हमारे पास। पहली लाइन को, इन दोनों को सॉल्व किया तो जो x की वैल्यू है वो हमारे पास आ गई x by two is equal to k plus one by k. Similarly जब x की वैल्यू किसी एक इक्वेशन में डाला तो y की वैल्यू हमारे पास ये आ गई। अब यहां से इन दोनों इक्वेशन से हमें k को क्या करना है, एलिमिनेट। तो हम क्या करेंगे, पहली इक्वेशन को स्क्वायर कर देंगे, दूसरी इक्वेशन को स्क्वायर करेंगे और दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ठीक है, तो जब दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे मतलब इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, देखो x by two का square minus y divide by two root three का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा अपने पास। अब यहां पे जब स्क्वायर करोगे तो ये वैल्यू आएगी, जब इसको स्क्वायर करोगे तुम लोग तो ये आएगा sir k square plus one by k square plus two आएगा। इसको स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, k square plus one by k square minus two आएगा। और जब इसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे तो राइट हैंड साइड में हमारे पास फोर आ जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास ये जो इक्वेशन बन रही है बेसिकली ये क्या आ रही है, हाइपरबोला आ रही है। तो x square upon sixteen minus y square upon forty eight is equal to one, ये हमारे पास हाइपरबोला आ गया। और हाइपरबोला की अगर हमें इसेंट्रिसिटी की बात करनी है तो हम बोलते हैं कि b square is equal to क्या होता है, a square into e square minus one. तो यहां से ई की वैल्यू आ जाती है under root of one plus b square upon a square. तो बस ये वैल्यू निकाल लिया हमने, कैलकुलेट कर लिया। वन प्लस बी स्क्वायर कितना है 48, ए स्क्वायर कितना है 16, तो ये जो वैल्यू है कैलकुलेट होके हमारे पास कितनी आती है 2। तो इसका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, 2 आ जाएगा। Thank you.